Hello students, good morning to all of you. पिछले क्लासेस तक हम लोगों ने सीएनटी एक्ट के डिफरेंट प्रोविजंस के बारे में विस्तारपूर्वक अध्ययन किया। अब हम लोग एक अन्य टॉपिक पर आते हैं जिसका नाम है संथाल परगना टेनेंसी एक्ट उन्नीस सौ उनचास। अगर आप परीक्षा की दृष्टि से देखिए, JPSC के पीटी के एग्जामिनेशन की दृष्टि से, तो SPT एक्ट एक अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक है जहां से पांच प्रश्न पूछे जाएंगे। और अगर इसका अच्छी तरह से अध्ययन कर लिया जाए, परसेप्शन के साथ, अंडरस्टैंडिंग के साथ और कंसेप्चुअल क्लैरिटी कर लिया जाए, तो मुझे लगता है कि इस टॉपिक से प्रश्न बाहर नहीं जाएंगे। तो आज हम लोग इस क्लास में SPT एक्ट के बारे में डिस्कस करेंगे, बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पर जाएंगे। अगर इस एक्ट को आपको समझना है तो इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को समझना आवश्यक होगा। जैसा कि आप जानते हैं, प्रारंभ से ही संथाल परगना एक अत्यंत पिछड़ा क्षेत्र रहा है। अभी भी स्टिल अगर आप देखेंगे तो झारखंड का यह पिछड़ा हुआ क्षेत्र है, बैकवर्ड एरिया है स्टेट का। और यहाँ पर मुख्य रूप से पहाड़िया जनजाति और संथाल जनजाति का निवास है। और ऐसा माना जाता है कि संथाल परगना के सबसे प्राचीन आदिवासी पहाड़िया जनजाति के लोग हैं। 1855-56 में आपको मालूम है कि संथाल विद्रोह हुआ और संथाल परगना में यह एक बहुत ही व्यापक विद्रोह था। और इसका मूल कारण था वहाँ यहाँ के जनजातियों की भूमि का बाहरी लोगों के द्वारा कब्जा। और इस विद्रोह के पश्चात, संथाल विद्रोह के पश्चात संथाल परगना जिला का निर्माण हुआ। अब संथाल विद्रोह के पश्चात एक मिस्टर जे एफ गैंजर थे, इन्होंने एक सेटलमेंट रिपोर्ट तैयार किया। इसका उद्देश्य था यह देखना कि आदिवासियों की ज़मीन कहाँ कहाँ पर है और उनकी पैतृक भूमि को किस तरह से बाहरी लोगों ने हथिया लिया है। इसके लिए एक सेटलमेंट रिपोर्ट मिस्टर गैंजर के द्वारा तैयार किया गया। इनके फाइनल सेटलमेंट रिपोर्ट के आलोक में संथालों की भूमि के संरक्षण के लिए जब इन्होंने अपना फाइनल सेटलमेंट रिपोर्ट प्रेजेंट कर दिया तो संथाल की भूमि का संरक्षण हो, उनका प्रोटेक्शन हो, बाहरी लोग उस पर कब्जा न कर पाएँ, इसके लिए 1872 में, 1872 में पहला रैयती कानून बना संथाल परगना में। यह पहला रैयती कानून था जिसका नाम था संथाल परगना सेटलमेंट रेगुलेशन 1872। ये पारित हुआ और 1 मई 1872 से यह प्रभावी भी हो गया। इसी को संथाल परगना सेटलमेंट रेगुलेशन 1872 भी कहते हैं और इसको हम लोग विनियमन 3 भी कहते हैं, रेगुलेशन 3 भी कहते हैं। इसमें क्या किया गया, इसमें संथाल परगना, संथाल के जो परंपरागत संस्थाएं थीं, संथाल की जो परंपरागत संस्थाएं थीं जैसे मांझी है, जैसे परगनैत है आदि को भू राजस्व मामले में, लैंड रेवेन्यू के मैटर्स में क्या किया गया, रेवेन्यू कोर्ट जो राजस्व न्यायालय होता है उसका समानांतर दर्जा दिया गया, उसका पैरेलल स्टेटस दिया गया और इनको वैधानिक स्वीकृति दी गई। और 1949 में के एक्ट में भी इन्हें रेवेन्यू कोर्ट के समानांतर अधिकार प्रदान किया गया। यह बहुत ही महत्वपूर्ण बात थी। अब रेवेन्यू कोर्ट का अधिकार कैसे था मांझी को, तो वो गांव से लैंड रेवेन्यू का कलेक्शन कर सकता था, उसको अधिकार था। भू राजस्व के संग्रहण का अधिकार था। कोई अगर गैर मजरूआ ज़मीन है या वेस्ट लैंड है या बैरन लैंड है या वैकेट लैंड है, रिक्त भूमि है, तो उसको गांव के किसी गरीब व्यक्ति को, भूमिहीन व्यक्ति को वो उसके नाम बंदोबस्ती कर सकता था। तो ये सारे पावर्स जो थे, रेवेन्यू पावर्स, वो वेस्ट कर दिए गए संथाल के ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशंस जैसे मांझी है, प्रगनैत है आदि में। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। गैंजर की यह रिपोर्ट, गैंजर ने जो सेटलमेंट रिपोर्ट तैयार किया, ठीक है, यह रिपोर्ट पूर्व में दी गई मैकफरसन, मैकफरसन ने भी पहले एक रिपोर्ट तैयार किया था, उसी को बेस बना करके, उसी को आधार बना करके गैंजर ने रिपोर्ट तैयार किया। 1872 के रेगुलेशन 3 का, जो विनियमन 3 बोलते हैं हम लोग, इसका उद्देश्य क्या था, तो इस क्षेत्र में आदिवासी को अपनी पैतृक भूमि का संरक्षण प्रदान करना। जो इस क्षेत्र में आदिवासी थे उनको अपना जो एंसेस्ट्रल लैंड था उसका प्रोटेक्शन देना था, क्योंकि यहाँ के लोग अपनी भूमि पर बाहरी लोगों का कब्जा बर्दाश्त नहीं करते थे, <clears throat> क्योंकि बाहरी लोग जाकर के उनका बहुत ज़्यादा शोषण कर रहे थे, उनको एक्सप्लॉइट कर रहे थे और उनको अपनी ही ज़मीन से एलियनेट कर रहे थे। मतलब ये लैंड एलियनेशन का प्रॉब्लम वहाँ पर क्रिएट हो गया था। गैंजर की रिपोर्ट को ध्यान में रखते हुए बिहार सरकार ने 1937 में, 1937 में एक संथाल परगना इंक्वायरी कमेटी का गठन किया, जिसको हिंदी में हम लोग कह सक-, कह सकते हैं संथाल परगना जांच समिति। ये गठन हुआ इसका कब ये फॉर्म किया गया, 1837 में, सॉरी 1937 में।
तो 1937 में ये संथाल परगना जांच समिति का गठन हुआ और इसी की अनुशंसा के आधार पर, इसी के रिकमेंडेशंस के आधार पर 1 नवंबर 1949 को, 1 नवंबर 1949 को Santhal Pargana, Santhal Pargana tenancy supplementary, supplementary provisions act प्रभाव में आया। Santhal Pargana tenancy under bracket इसको बोलते हैं सप्लीमेंट्री प्रोविजंस, और इसको हिंदी में बोलते हैं संथाल परगना काश्तकारी अनुपूरक उपबंध अधिनियम 1949। क्यों? क्योंकि इस अधिनियम में 1872 के जो रेगुलेशन 3 था उसके अनेक प्रावधान शामिल किए गए हैं, इसलिए यह एक प्रकार से 1872 के विनियमन का ये सप्लीमेंट्री एक्ट है। मतलब इसका जो मेजर प्रोविजंस है, इसका जो मोस्ट ऑफ द प्रोविजंस है वो 1872 के रेगुलेशन 3 पर बेस्ड है, जिसको बोला गया संथाल परगना सेटलमेंट रेगुलेशन 1872। उसी पर यह बेस्ड है, इसलिए इसको नाम दिया गया संथाल परगना भूधारण अनुपूरक उपबंध अधिनियम 1949। क्योंकि फिर एक बार हम रिपीट करते रहे, क्योंकि यह एक प्रकार से 1872 के विनियमन का अनुपूरक कानून था, ये सप्लीमेंट्री एक्ट था। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। इस एक्ट का उद्देश्य क्या था? इस एक्ट का उद्देश्य था काश्तकारों को अपनी ज़मीन पर सुरक्षा प्रदान करना। जो टेनेंट्स थे, जो खेती करने वाले थे, कल्टीवेटर्स थे, उनको अपनी ज़मीन पर सुरक्षा प्रदान करना, प्रोटेक्शन देना कि बाहरी लोग उनकी ज़मीन को हड़पे नहीं या उसको ट्राइबल से अवैध कब्जा न कर लें। काश्तकार को अपनी ज़मीन हस्तांतरित करने का अधिकार नहीं है। अगर आप संथाल परगना टेनेंसी एक्ट में देखेंगे तो वहाँ पर कोई भी ज़मीन जो है वो ट्रांसफरेबल नहीं है, कोई भी ज़मीन जो है वो उसका खरीद बिक्री या उसका अंतरण नहीं हो सकता है। और सी एन टी की अपेक्षा SPT एक्ट ज़्यादा कड़ा है। आगे हम लोग बात करेंगे डिफरेंट इसके जो सेक्शंस हैं उसमें हम लोग देखेंगे। गांव में उपलब्ध परंपरा के आधार पर, जो वहाँ का स्थानीय रीति रिवाज है, दस्तूर है, उसके आधार पर भूमि के उपयोग के संबंध में कैसे लैंड का यूज किया जाएगा, इसके संबंध में एक रिकॉर्ड ऑफ राइट्स तैयार किया गया है और उस रिकॉर्ड ऑफ राइट्स में जिन तरीकों से ज़मीन का उपयोग करना है काश्तकार उन्हीं तरीकों से ज़मीन का उपयोग करेगा। और ये जो रिकॉर्ड ऑफ राइट्स है ज़मीन के उपयोग के मामले में, ये आज भी SPT की रीढ़ है, इसको बोलते हैं बैकबोन ऑफ SPT। इस रिकॉर्ड ऑफ राइट्स में पूर्वी और उत्तर पूर्वी भाग में कुछ बंगाली गांवों को छोड़कर जो संथाल परगना है उसमें जो पूर्वी क्षेत्र है और उत्तर पूर्वी जो भाग है उसमें कुछ गांवों को, कुछ बंगाली गांवों को छोड़कर जहां बंगला भाषी निवास करते हैं, पूरे संथाल परगना में कहीं भी ज़मीन हस्तांतरण नहीं है। उसी कुछ जगह जगह पर जहां पर बंगाली गांव है वहां पर ज़मीन का ट्रांसफ़र होता है, अन्यथा पूरे संथाल परगना में और किसी भी जगह पर ज़मीन ट्रांसफरेबल नहीं है या हस्तांतरणीय नहीं है। विधिवत निर्वाचित जो लीगली जो इलेक्टेड ग्राम प्रधान होता है, जिसको मांझी भी कहा जाता है संथाल परगना के कुछ क्षेत्रों में, ग्राम प्रधान को विलेज हेडमैन को क्या बोला जाता है, मांझी भी कहा जाता है। तो विधिवत निर्वाचित जो कानूनी तरीके से विधिवत रूप से जो इलेक्टेड गांव का हेड है, ग्राम प्रधान है, जिसको मांझी कहते हैं, को गांव की प्रति ज़मीन, जो गांव में प्रति ज़मीन है, जो खाली ज़मीन है, जो वेस्ट लैंड है, उसको बंदोबस्त उसको बंदोबस्त करने का अधिकार है। अर्थात जो मांझी है या गांव का जो हेड है उसको राजस्व न्यायालय के समकक्ष अधिकार प्राप्त है, मतलब रेवेन्यू कोर्ट के पैरेलल उसको अधिकार है। जिस प्रकार एसडीओ को खास गांव, खास गांव मतलब जहां पर ग्राम प्रधान नहीं होगा वैसे गांव को बोलते हैं खास गांव, आगे हम इसको डिटेल्स में बताएंगे। तो जिस प्रकार एसडीओ को खास विलेज जो होता है जहां पर गांव का प्रधान नहीं होगा, वहां पर ज़मीन का प्रति ज़मीन को जो वेस्ट लैंड है या जो बैरन लैंड है या जो वैकेट लैंड है उसकी बंदोबस्ती का अधिकार एसडीओ को है। ठीक उसी प्रकार जिस गांव में प्रधान हैं, ग्राम प्रधान हैं, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं प्रधानी गांव, वहाँ पर ग्राम प्रधान को भी गांव के रैयतों के साथ परती या रिक्त ज़मीन के बंदोबस्ती का अधिकार है। तो जो गांव के हेड होते हैं, जो विलेज हेडमैन होते हैं, उनको इमेंस पावर है, वहाँ रेवेन्यू पावर है, वो रेवेन्यू कलेक्ट करेंगे। जो ज़मीन खाली ज़मीन है, जो वेस्ट लैंड है या जो गैर मजरूआ ज़मीन है, उसको क्या करेंगे, वो ज़मीन गांव के रैयत के साथ उसकी बंदोबस्ती भी कर सकते हैं, उसको सेटल भी कर सकते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और इस एक्ट में हम लोग देखते हैं कि अपील का भी प्रावधान है। मतलब अगर एसडीओ के किसी निर्णय से कोई व्यक्ति असंतुष्ट है तो वो क्या कर सकता है, एसडीओ के निर्णय के विरुद्ध डीसी के यहाँ अपील करेगा और डीसी के निर्णय से अगर वो संतुष्ट नहीं है तो फिर वो कमिश्नर के यहाँ अपील करेगा। और जैसा कि हम पहले बता चुके हैं कि सीएनटी एक्ट की तुलना में सीएनटी एक्ट की तुलना में SPT एक्ट ज़्यादा कड़ा है और बहुत ही कड़ा है। आप सीएनटी एक्ट में आपको हमने बताया था कि सेक्शन 49 में इंडस्ट्री और माइनिंग पर्पस के लिए जो ज़मीन है उसका अंतरण हो सकता है उद्योग और खनन के लिए। ये हमने बताया था आदिवासी ज़मीन का भी अंतरण हो सकता है इन दो उद्देश्यों के लिए। लेकिन अगर आप SPT एक्ट में देखेंगे तो SPT एक्ट में किसी भी पर्पस के लिए ज़मीन के अंतरण की स्वीकृति नहीं है। तो ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट है। अब हम लोग देखते हैं कि जो SPT एक्ट है इसमें हम लोग इसके डिफरेंट चैप्टर्स और प्रोविजंस को देखेंगे। उसके पहले एक दो बात और बहुत ही महत्वपूर्ण है जिसको जानना आगे इस एक्ट के डिफरेंट प्रोविजंस को समझने के लिए अत्यंत अनिवार्य है। इसको बोलिए, अगर इसको नहीं हम समझिएगा तो आप बाकी चीज़ों को नहीं समझ पाइएगा। अब हम लोग बात करते हैं कि संथाल परगना में जो गांव होते हैं, संथाल परगना में जो विलेजेस हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। इनको हम लोग जो गांव होते हैं संथाल परगना में, इनको हम लोग तीन टाइप्स में बांटते हैं। Three types of villages in Santhal Pargana. अब ये तीन विलेज कौन कौन से टाइप हैं सो देख लीजिए। तीन टाइप्स में कौन कौन से हैं सो देख लीजिए आप। पहला हम लोग देखते हैं वो है मूल रैयती गांव। ये आप बार बार सुनते होंगे, जब SPT एक्ट पढ़ते होंगे तो इन शब्दों से आपका सामना होता होगा, लेकिन शायद बहुत स्पष्ट रूप से नहीं समझ पाते होंगे। यह मेरा प्रयास है कि आपको बिल्कुल स्पष्टता के साथ, क्लैरिटी के साथ हम SPT एक्ट के सारे प्रोविजंस को समझाएं। दूसरा होता है प्रधानी गांव। प्रधानी गांव, ये शब्द से पता चल रहा है कि मूल रैयती गांव मतलब वैसा गांव जहां मूल रैयत का अस्तित्व है, वैसा गांव जहां ग्राम प्रधान का अस्तित्व है, प्रधानी गांव। और तीसरा जो है वो है खास गांव।
मतलब जहां न तो मूल रैयत होगा और न ही ग्राम प्रधान होगा। वैसा गांव जहां न तो मूल रैयत है और न ही ग्राम प्रधान है, ऐसे गांव को ही खास गांव की संज्ञा दी गई है SPT एक्ट में। अब वन बाय वन इसको हम लोग क्लियर करें। मूल रैयती गांव किसको कहते हैं? तो एक चीज़ यहाँ पर स्पष्ट रूप से आपको जानना होगा कि मूल रैयती गांव का अस्तित्व संथाल परगना के सिर्फ देवघर जिला में है। ये जो मूल रैयती गांव पाए जाते हैं only found in Deoghar district, बाकी जगहों पर नहीं है। ये मूल रैयती गांव का अस्तित्व देवघर जिला में है, देवघर डिस्ट्रिक्ट में। तो मूल रैयती गांव सिर्फ या केवल देवघर जिला में पाया जाता है, ठीक है। इसमें जो गांव से टैक्स का कलेक्शन होगा, जो कर का संग्रहण होगा या जिसको हम लोग लगान का संग्रहण बोलते हैं, वो कौन करेगा? मूल रैयत करेगा। वो कौन करेगा? मूल रैयत करेगा। और मूल रैयत का लिटरल मीनिंग होता है, शाब्दिक अर्थ होता है, मूल रैयत का मतलब होता है ओरिजिनल रैयत। मूल रैयत मतलब ओरिजिनल रैयत। आगे बताएंगे कि इसका क्या इम्प्लीकेशन है। तो मूल रैयत को टैक्स कलेक्शन का अधिकार है, लगान का संग्रहण कर सकता है। साथ ही जो गैर मजरुआ ज़मीन है, जीएम लैंड मतलब जो सरकारी ज़मीन है, परती ज़मीन है, वेस्ट लैंड है, ये सबको क्या कर सकता है? ये मूल रैयत ही इसको बंदोबस्त करेगा किसी के नाम। अब मूल रैयत ने अगर कोई बंदोबस्ती की है और किसी को अगर उससे शिकायत है तो वह क्या करेगा? अपना शिकायत, अपना कंप्लेन किसको देगा? एसडीओ को देगा। और अगर डीसी पाता है कि जो मूल रैयत ने जो ज़मीन का बंदोबस्ती किया है वो गलत तरीके से किया है या योग्य व्यक्ति को नहीं दिया है, तो ऐसी स्थिति में वो उसको रद्द कर सकता है या उसको कैंसिल कर सकता है, रिजेक्ट कर सकता है। अब है जो मूल रैयत होता है, ये आपको मूल रैयत जो होता है इसका अपॉइंटमेंट नहीं होता है। मूल रैयत की कोई भी नियुक्ति नहीं होती है, इसकी नियुक्ति नहीं होता है। एक्चुअली क्या होता है कि जो एल्डेस्ट या नियरेस्ट, जो सबसे निकट का पुरुष उत्तराधिकारी है, जिसको हम बोलते हैं nearest male heir. Male heir मतलब, हेयर मतलब होता है नियरेस्ट, नियरेस्ट मेल उत्तराधिकारी, एयर मतलब होता है उत्तराधिकारी। जो सबसे नज़दीक का, मतलब मूल रैयत का जो सबसे नज़दीक का जो पुरुष उत्तराधिकारी होगा, उसी को एसडीओ जो होता है वो क्या करता है? एसडीओ उसको रिकॉग्नाइज करता है, उसको मान्यता प्रदान करता है मूल रैयत के रूप में। मूल रैयत की नियुक्ति नहीं होती है, उसको मान्यता प्रदान किया जाता है।
और जो मूल रैयत की को मान्यता प्रदान की जाती है एसडीओ के द्वारा, इसमें जो रैयत होते हैं गांव के, उनके स्वीकृति, उनकी सहमति की सहमति कोई खास मायने नहीं रखता है, वो ई मटेरियल है। ई मटेरियल मतलब कोई खास मायने नहीं रखता है। अब अगर हम लोग मूल रैयत की बात कर रहे हैं तो एक दो चीज़ और हम लोग देखें, इसमें बड़ा इम्पोर्टेंट है जिसको जानना चाहिए आपको। मूल रैयत का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है original, original founder of the village. जिस व्यक्ति ने गांव का जो मूल प्रवर्तक है, जैसे हम लोग सीएनटी में भूइहर को देखते हैं, जैसे सीएनटी में मुंडारी खुटकटीदार को देखते हैं, सिमिलरली जो SPT एक्ट है उसमें मूल रैयत का मतलब होता है ओरिजिनल रैयत, जो ओरिजिनल मतलब वहाँ जो वहाँ का जो गांव का जो मूल रैयत है, जो उसने सबसे पहले उस पर खेती की शुरुआत की। अब जो मूल रैयती होता है वो एक तरह का, एक प्रकार का टेन्योर है। टेन्योर मतलब जिसको हम लोग बोलते हैं भूधृति, मतलब mode of rights in land, मतलब ज़मीन में जो अधिकार है उसका तरीका क्या होगा, मोड क्या होगा। और यह सिर्फ आपको देवघर जिला में पाया जाता है, जैसा कि हमने पहले भी बताया है। अब जो मूल रैयत का ज़मीन होता है उसको बोला जाता है मूल रैयती, उसको वर्गीकृत किया जाता है मूल रैयती ज़मीन में। 1876-77 मतलब जो रेगुलेशन 3 आया था 1872 में, उसके बाद हम लोग देख रहे हैं थोड़े साल के बाद ही 1876-77 में जब सेटलमेंट अभियान की शुरुआत हुई देवघर जिला में, उस समय देवघर सब डिवीज़न था, देवघर जिला नहीं था। और ये सेटलमेंट ऑपरेशन की शुरुआत जो बंदोबस्ती अभियान था, इसकी शुरुआत किसने की थी, इसके इस इस ऑपरेशन को कौन लीड कर रहे थे, तो ब्राउनी वुड, उनका नाम था ब्राउनी वुड। यही इस सेटलमेंट ऑपरेशन का संचालन कर रहे थे। और इस दौरान इन्होंने पाया कि इस दौरान इन्होंने पाया कि 80 जो व्यक्ति थे, 80 मेन, 80 व्यक्ति जो थे वो क्या किए गए, वो रिकॉग्नाइज किए गए, उनको रिकॉग्नाइज किया गया, पहचान किया गया किस रूप में, विलेज हेडमैन के रूप में। पाया गया कि गांव के हेडमैन वही हैं, गांव के हेडमैन वही हैं। और साथ ही साथ ये जो 80 विलेज हेडमैन थे, इन्होंने एक पिटीशन दिया सरकार को, पिटीशन दिया और उसमें डिमांड किया। क्या डिमांड किया, तो इन्होंने एक आवेदन दिया, पिटीशन दिया सरकार को और आवेदन किया, दावा किया कि चूँकि वे रैयत हैं इसलिए उनको मूल है तो रैयत तो है ही ना, मूल ही सही लेकिन रैयत तो है। रैयत में क्या है, मूल रैयत, ओरिजिनल जो कल्टीवेट किया ज़मीन को।
तो चूंकि वे रैयत हैं इसलिए उनको ज़मीन को ट्रांसफ़र करने का अधिकार दिया जाए। उनका दा, उनका जो मांग था, उनका जो क्लेम था कि हम लोग चूँकि मूल रैयत हैं तो इसलिए हम लोग को रैयत की तरह ही ट्रीट किया जाए, हम लोग को रैयत की तरह ट्रीट किया जाए और रैयत की तरह जब ट्रीट किया जाए तो हम लोग को भी ज़मीन को हस्तांतरण करने का अधिकार मिले, हम लोग उसको खरीद बेच सकते हो, ऐसा अधिकार दीजिए। और जो हमारे अधीन ये मूल रैयत का दावा था कि हमने हमारे अधीन जो कल्टीवेटर्स हैं, जो किसान खेती कर रहे हैं, ठीक है, उनको अंडर रैयत मतलब दर रैयत या उसी को बोला गया कोरफादार, उसी को अंडर रैयत या कोरफादार। तो मूल रैयत का क्लेम था कि हमारे अधीन जो रैयत जो रैयत खेती कर रहे हैं उनको अंडर रैयत, अंडर रैयत या और कोरफादार, कोरफादार की मान्यता प्रदान की जाए और उन्हें ऑक्यूपेंसी मतलब ज़मीन का दखल का हक न मिले, उनको कोई भी नो ऑक्यूपेंसी राइट, मतलब खेती कर रहे हैं इसलिए ये न दावा करें कि इस पर मेरा दखल है और मेरा कब्जा है। दखल और कब्जा किसके पास हो? मूल रैयत के पास ही हो, इनका डिमांड था। अब सरकार ने जो ऐसे जो मूल रैयत हैं उनके डिमांड को, उनके क्लेम को, उनके दावा को स्वीकार कर लिया और इन्हें क्या संज्ञा दी, इनको बोला कि आप लोग मूल रैयत कहलाइएगा। उसी समय से ये सब आ रहा है मूल रैयत का। और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि मूल रैयत कोई कैसे कहलाएगा, तो मूल रैयत के लिए शर्त है कि जो original founder of the village है, मतलब गांव का जो मूल प्रवर्तक है संथाल परगना के गांव में, गांव का जो मूल प्रवर्तक है उसका वंशज, उसका जो डिसेंडेंट होगा वही क्या कहलाएगा, मूल रैयत। यही परिभाषा है। ओरिजिनल फाउंडर भी मूल रैयत था और उसके जो वंशज होंगे वो भी मूल रैयत कहलाएंगे। तो मूल रैयत कहलाने के लिए या मूल रैयत के रूप में मान्यता प्रदान प्राप्त करने के लिए आवश्यक शर्त है कि किसी व्यक्ति को मूल रैयत का, गांव के जो मूल प्रवर्तक था, गांव का जो मूल प्रवर्तक था उसका वंशज होना चाहिए। अब यहाँ पर जब हम लोग मूल रैयत की बात कर रहे हैं और मूल रैयती गांव की बात कर रहे हैं तो एक तो बात और जानना जरूरी है, आगे SPT एक्ट को समझने में बड़ा ही लाभप्रद होगा, बेनिफिशियल होगा। अब है हम लोग देखेंगे कि जो मूल रैयत होता है, ठीक है, मूल रैयत की जो ज़मीन होती है वो दो प्रकार की होती है। जो मूल रैयत का लैंड होगा वो दो प्रकार का होगा, दो प्रकार का मूल रैयत लैंड दो प्रकार का।
ठीक है, ये दो प्रकार में पहला जो है वो है मूल रैयत का जोत। एक टर्म यूज होता है मूल रैयत का जोत, और दूसरा जो है वो है मूल रैयती जोत, मूल रैयती जोत। अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे मूल रैयत का जोत, इसको बोलते हैं प्राइवेट होल्डिंग। प्राइवेट होल्डिंग इसको बोलते हैं, जानना बड़ा ज़रूरी है, निजी जोत। और इसको बोलते हैं ऑफिशियल होल्डिंग, मूल रैयती जोत को ऑफिशियल होल्डिंग। इसको हम बोलेंगे सरकारी जोत, इसका हिंदी हो जाएगा सरकारी जोत। अब ये जो मूल रैयत का जोत होता है, ये जो ज़मीन होती है मूल रैयत का, जिसको बोलते हैं मूल रैयत का जोत, रिकॉर्ड ऑफ राइट्स में उसका उल्लेख किस प्रकार से है, मूल रैयत का जोत। ये ज़मीन जो होता है ये एंसेस्ट्रल लैंड है, मतलब मूल रैयत का ये पैतृक ज़मीन है। और जब पैतृक ज़मीन है तो अन्य रैयतों की तरह ही जो मूल रैयत है उसको मूल रैयत का जोत मतलब अपने निजी ज़मीन को जो पैतृक ज़मीन है इसको हस्तांतरित करने का अधिकार है। इसको ट्रांसफ़र कर सकता है, बेच सकता है, गिफ्ट दे सकता है, जो भी करे कर सकता है, हस्तांतरित करने का अधिकार। ठीक है। और जब मूल रैयत, कोई व्यक्ति जब मूल रैयत के पद पर आसीन है तो उसको ऑफिस का खर्चा चलाने के लिए, जिस ऑफिस को जिस पद को होल्ड कर रहा है उसका खर्चा चलाने के लिए, ठीक है, ऑफिस चलाने के लिए या खर्चा चलाने के लिए कुछ ज़मीन उसके नाम कर दी जाती है। कुछ ज़मीन मूल रैयत के नाम कर दी जाती है, वो सरकारी जोत कहलाएगा, क्योंकि जब तक वो पद पर है तब तक वो इस ज़मीन का उपयोग करेगा। लेकिन जैसे ही वह पद से उसका पद समाप्त होगा और अन्य मूल रैयत उस पद को धारण करेगा तो ये ज़मीन अन्य मूल रैयत को प्राप्त हो जाएगी। मतलब ये ज़मीन जो है सरकारी ज़मीन है, इसको हम लोग सरकारी ज़मीन कहें, और ये सरकारी ज़मीन मूल रैयत को खर्चा चलाने के लिए, ऑफिस चलाने के लिए प्राप्त होता है। तो जैसे ही मूल रैयत का पद समाप्त होगा वैसे ही फिर ज़मीन जो है सरकार में निहित हो जाएगी। और फिर जब नया मूल रैयत आएगा, जब नया मूल रैयत को रिकॉग्नाइज किया जाएगा तो फिर वो ज़मीन उसको मिल जाएगी ऑफिस चलाने के लिए, अपना खर्च चलाने के लिए। तो ये डिफरेंस बड़ा इम्पॉर्टेंट है जो SPT में जल्दी समझ में नहीं आता है। अब मूल रैयत का जोत, अब ये जो मूल रैयत का जोत है, ये जो उसकी निजी ज़मीन है, जो उसकी पैतृक ज़मीन है, जो उसका एंसेस्ट्रल लैंड है, ठीक है, इसको वो बेच भी सकता है, सेल भी कर सकता है मूल रैयत, लेकिन शर्त है कि एक ही बार में और एक ही व्यक्ति को पूरा जोत बेचेगा। जितना भी उसके पास प्राइवेट होल्डिंग है वो एक ही बार में बेचेगा और एक ही व्यक्ति को बेचेगा, ये कंडीशन है। एक बार में पूरा बेच देगा। और तब क्या होता है कि जब मूल रैयत का जोत बेच दिया गया तो जिस व्यक्ति ने उस ज़मीन को खरीदा, मूल रैयत के जोत को, वो क्या हो जाएगा, वो व्यक्ति जो है उस व्यक्ति को एसडीओ जो है वो रिकॉग्नाइज करेगा, मान्यता प्रदान करेगा कि अब इस गांव का मूल रैयत ये व्यक्ति है। जैसे, और इसमें कोई कहीं भी कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। अगर हम खरीद ले रहे हैं जा कर के किसी गांव में मूल रैयत के पूरे जोत को, तो हम उस गांव के मूल रैयत कहलाएंगे और एसडीओ हमको रिकॉग्नाइज करेगा मूल रैयत के रूप में। और जब हमने मूल रैयत का जोत खरीद लिया तो साथ ही साथ क्या है, जो मूल रैयती जोत है वो भी हमको प्राप्त हो जाएगा, क्योंकि अब तो वहाँ के हम मूल रैयत हो गए। जो ऑफिस चलाने के लिए, जो खर्चा चलाने के लिए जो चाहिए संसाधन, वो हमको क्या मिलेगा, मूल रैयती जोत से हमको प्राप्त होगा। तो जो मूल रैयत है वो मूल रैयती ज़मीन का भी, जो सरकारी ज़मीन है उसका भी उपयोग करेगा। ये बड़ा ही इम्पोर्टेंट चीज़ है जिसको जानना चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं कि आप अगर SPT एक्ट पढ़िएगा तो उसमें आपको एक दो टर्म और मिलेंगे, और वो टर्म है सह मूल रैयत, जिसको बोलता है को मूल रैयत, सह मूल रैयत, ये टर्म आपको मिलता होगा। और किसी मौजा में, किसी गांव में, मौजा किसको बोलते हैं, गांव को, एक से अधिक मूल रैयत भी हो सकते हैं। मतलब अलग-अलग परसेंटेज पर किसी को 50, किसी को 8 आना का, किसी को 4 आना का, ऐसा उसको अधिकार होगा वहाँ पर मूल रैयत को उस गांव में। तो एक से अधिक मूल रैयत हो सकते हैं और इन्हीं को बोलते हैं हम लोग सह मूल रैयत। कभी-कभी क्या होता है, समटाइम्स what happens, कभी-कभी होता है कि मूल रैयत के भाई भी सह मूल रैयत हो जाते हैं, वो भी सह मूल रैयत कहलाते हैं या मान लिए जाते हैं। लेकिन क्या होता है, जो मूल रैयत है वो जब ज़मीन का सेटलमेंट करेगा, गांव के ज़मीन का, सरकारी ज़मीन का, गैर मजबूरा ज़मीन का, तो ऐसी स्थिति में वो अपने भाई को उस ज़मीन का बंदोबस्ती नहीं कर सकता है। क्लियर है? तो ये हम लोगों ने देखा कि मूल रैयत क्या है, मूल रैयती गांव क्या है और उसका क्या उसका प्रोविजंस है और क्या क्लासिफिकेशन है। अब हम लोग देखेंगे, नेक्स्ट हम लोग देखेंगे दूसरा जो है वो है प्रधानी गांव। प्रधानी गांव, प्रधानी विलेज, ये दूसरा है।
अब देखिए जो लास्ट सर्वे सेटलमेंट था, मतलब 1932 का खतियान, रिकॉर्ड ऑफ राइट्स इसको बोलते हैं, ये लास्ट सर्वे सेटलमेंट रिपोर्ट उसी समय है, 1932 का खतियान। और आप अगर संथाल परगना में जाएंगे तो वहाँ लोकप्रिय रूप से लोग जो है ज़्यादा टर्म यूज करते हैं खतियान के बदले पर्चा। इसके लिए क्या यूज करते हैं? पर्चा। तो उस समय गांव में जो व्यक्ति गांव का प्रधान था, जिसका रिकॉर्ड है, जिसको रिकॉर्ड किया गया कि हाँ फलना व्यक्ति इस गांव में गांव का प्रधान है, ठीक है, वैसे गांव को ही प्रधानी गांव की संज्ञा दी गई। मतलब जब लास्ट सर्वे सेटलमेंट हो रहा था उस समय अगर गांव में, किसी गांव में अगर प्रधान का अस्तित्व था, हेडमैन, विलेज हेडमैन का अस्तित्व था, तो वह गांव क्या कहलाएगा? तो वह गांव कहलाने लगा प्रधानी गांव। ठीक है। अब अगर हम लोग प्रधानी गांव के बारे में स्टडी कर रहे हैं, विलेज हेडमैन जिसको हम लोग बोलते हैं, जिसका हेड होगा विलेज हेडमैन, प्रधान होगा, गांव का प्रधान। अब अगर हम लोग इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं तो एक चीज़ जानते हैं कि जो प्रधान का पद होता है वंशानुगत होता है, हेरिडिटरी है इसका पोस्ट, वंशानुगत होता है, लेकिन इसके बावजूद इसकी नियुक्ति होती है। ठीक है, ये वंशानुगत पद है लेकिन इसकी नियुक्ति होती है। और इसकी नियुक्ति कौन करेंगे? डीसी करेंगे। लेकिन डीसी जो है इसकी नियुक्ति का जो पावर होता है वो किस में डेलीगेट कर देते हैं? एसडीओ में डेलीगेट कर देते हैं। एसडीओ को पावर दे देते हैं कि आप इसकी नियुक्ति कर दीजिए। अब जब किसी हेडमैन का डेथ हो जाता है, in case of death of headman, मतलब गांव का प्रधान का डेथ हो गया, तब जो नया हेडमैन होगा, जो नया प्रधान होगा गांव का, वो वंशानुगत आधार पर, on the basis of hereditary क्या होगा, वो वंशानुगत आधार पर डीसी के द्वारा अपॉइंट किया जाएगा। यहाँ पर एक डिफरेंस हम बता दें कि मूल रैयत जो होता था, मूल रैयत जो होता है वो नियुक्त नहीं होता है, उसका अपॉइंटमेंट नहीं होता है, वो रिकॉग्नाइज होता है। लेकिन जो प्रधानी गांव है वहाँ पर गांव का जो प्रधान होगा, ग्राम प्रधान, वो नियुक्त होगा और नियुक्ति का आधार उसका होगा वंशानुगत। डीसी उसकी नियुक्ति करेंगे, लेकिन वो क्या कर देते हैं, डेलीगेट कर देते हैं यह पावर एसडीओ को कि आप नियुक्ति कर लीजिए। अब यहाँ पर शर्त है कि जो गांव का प्रधान है, प्रधानी गांव में जो गांव का प्रधान है वो उसी गांव का निवासी होना चाहिए, या फिर जो गांव है उसका जो परमानेंट होम होगा, उसका जो अस्थायी घर होगा, वो गांव के, गांव से एक किलोमीटर के अंदर होना चाहिए। या तो उस गांव का निवासी हो या फिर उसका जो परमानेंट होम है, अस्थायी घर है, वो गांव से एक किलोमीटर के अंदर होना चाहिए।
और एक दो और बात है यहाँ पर कि जो प्रधान होता है इसकी नियुक्ति में जो रैयत हैं गांव के उनकी सहमति होनी चाहिए, उनका एक्सेप्टेंस होना चाहिए। जबकि हमने बताया था कि मूल रैयत के लिए रैयतों का सहमति कोई आवश्यक नहीं है, लेकिन यहाँ पर क्या है, ग्राम प्रधान के लिए जो गांव के रैयत हैं उनकी स्वीकृति होनी चाहिए। और दूसरी बात है कि मेल या फीमेल, यहाँ पर पुरुष भी गांव का प्रधान हो सकता है और स्त्री भी हो सकती है, लेकिन मूल रैयत के केस में सिर्फ पुरुष ही गांव का मूल रैयत होगा। ये बेसिक डिफरेंस हम बताते चल रहे हैं। अब है इसमें क्या बोला गया है कि अगर मान लीजिए कि जो गांव ग्राम प्रधान है उसका बड़ा बेटा, वंशानुगत मतलब बड़ा बेटा बनेगा ग्राम प्रधान उसके डेथ के बाद, लेकिन वो बड़ा बेटा जो है किसी तरह से अनफिट है या वो क्रिमिनल माइंडेड है, उस पर क्रिमिनल केसेज है या वो अयोग्य है, अनफिट है, तब ऐसी स्थिति में क्या होगा, या फिर अनफिट है, क्रिमिनल ऑफेंस का मामला है, उस पर क्रिमिनल केस है, या फिर जो रैयत है वो उस पर सहमत नहीं है, रैयत उसको पसंद नहीं करते हैं, तब ऐसी स्थिति में क्या होगा, तब ऐसी स्थिति में रैयतों के मेजोरिटी से, टू थर्ड मेजोरिटी से, जो रैयत है उनके दो तिहाई बहुमत से किसी भी व्यक्ति की, वहाँ का कोई भी व्यक्ति क्या बन सकता है, गांव का प्रधान बन सकता है। और तब ऐसी स्थिति में डीसी इसकी नियुक्ति करेंगे, जिसका जिक्र हमने पहले भी किया है। और एक दो बात और यहाँ पर हम बता दें कि जो ग्राम प्रधान है उसको भी गांव में लगान संग्रहण का अधिकार है और साथ ही साथ वो गांव के किसी व्यक्ति के साथ ज़मीन का बंदोबस्ती भी कर सकता है, सरकारी ज़मीन को, खाली ज़मीन को, वेस्ट लैंड को वो सेटल कर सकता है। ये पावर उसमें वेस्टेड है। अब जो गांव का प्रधान होता है उसके भी, उसकी भी ज़मीन जो होती है दो तरह की होती है। जैसे मूल रैयत में हमने बोले थे मूल रैयत का जोत और मूल रैयती जोत, उसी तरह से जो ग्राम प्रधान है उसकी भी ज़मीन दो तरह की होती है, उसका लैंड भी दो तरह का होगा। एक है प्रधान का जोत, एक बोलेंगे प्रधान का जोत, जैसे मूल रैयत का जोत था, मतलब ये उसकी निजी ज़मीन हो गई, ये उसका क्या हुआ, निजी ज़मीन है, निजी ज़मीन या पैतृक ज़मीन। क्लियर। और दूसरा जो है वो है प्रधानी जोत, प्रधानी जोत जिसको बोलते हैं सरकारी ज़मीन, ऑफिशियल होल्डिंग या सरकारी ज़मीन।
अब है जो प्रधान का जोत है, मतलब निजी ज़मीन, तो अनरैयत की तरह, अनरैयत की तरह वह ऐसी ज़मीन का उपयोग कर सकता है, अनरैयत की तरह करेगा निजी ज़मीन का उपयोग। लेकिन जो प्रधानी जोत है वो एक सरकारी ज़मीन है। जब भी कोई व्यक्ति प्रधान का पद धारण करेगा तो सरकारी ज़मीन के उपयोग का अधिकार उसको प्राप्त हो जाएगा, मतलब प्रधानी जोत का के उपयोग का अधिकार प्राप्त हो जाएगा, खर्च चलाने के लिए, ऑफिस चलाने के लिए। लेकिन जैसे ही प्रधान के पद से हटेगा वह ज़मीन फिर किस में निहित हो जाएगी? सरकार में निहित हो जाएगी। और फिर जैसे ही कोई नया ग्राम प्रधान आएगा फिर वो ज़मीन उसको प्राप्त हो जाएगी खर्च चलाने के लिए या ऑफिस चलाने के लिए। तो ये दूसरे तरह का गांव था, सेकेंड टाइप ऑफ विलेज जिसमें हमने बात किया। पहला मूल रैयती गांव, दूसरा हमने बात किया प्रधानी गांव। और जो थर्ड क्लासिफिकेशन है, तीसरा वर्गीकरण है, वो है खास गांव, खास विलेज। एक तरह से आप इसको बोल सकते हैं सरकारी गांव, क्योंकि ऐसे गांव को खास गांव हम किसी गांव को कब कहते हैं? जब यहाँ पर न तो नाइदर मूल रैयत, नाइदर मूल रैयत नॉर विलेज हेडमैन, मतलब दोनों का अस्तित्व नहीं है। किसी गांव में अगर मूल रैयत भी नहीं है और ग्राम प्रधान भी नहीं है, तब ऐसे गांव को हम लोग क्या बोलेंगे? ऐसे गांव को हम लोग बोलेंगे खास गांव। और तब ऐसी स्थिति में जो टैक्स कलेक्शन होगा, लगान का संग्रहण होगा या लैंड का जो सेटलमेंट होगा, वो किस में निहित हो जाएगा? कर्मचारी में, कर्मचारी में निहित हो जाएगा, सीआई में निहित हो जाएगा और सीओ में निहित हो जाएगा, मतलब सरकार में निहित होगा। लगान का संग्रहण कर्मचारी करेगा और जो लैंड का सेटलमेंट है, भूमि का जो सेटलमेंट है, बंदोबस्ती है, वो सीओ करेगा। तो ये तीन तरह के गांव आपको मिलते हैं संथाल परगना में। अब हम लोग आगे बात करेंगे संथाल परगना टेनेंसी एक्ट उन्नीस सौ उनचास, Santhal Pargana tenancy, Santhal Pargana tenancy टेनेंसी कोस्ट में सप्लीमेंट्री प्रोविजंस, सप्लीमेंट्री प्रोविजंस इसलिए बोलते हैं कि इनफैक्ट जो 1872 में जो रेगुलेशन 3 आया था उसी में कुछ प्रावधान जोड़े गए हैं और उसको फिर SPT एक्ट के रूप में इम्प्लीमेंट किया गया है, सप्लीमेंट्री प्रोविजंस एक्ट 1949। अब कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जिसको हम लोग यहाँ पर जान लें। SPT एक्ट 1949 जो है इसको 1 अप्रैल 1949 को शासक की अनुमति मिली। जो गवर्नर था उसका कंसेंट मिला इसको 1 अप्रैल 1949 को, शासक की अनुमति। उसके बाद आप अगर देखेंगे तो 13 अप्रैल 1949 को, 1949 को पहली बार बिहार गजट में प्रकाशित हुआ, को पहली बार बिहार गजट में प्रकाशित किया गया या बिहार गजट में प्रकाशित हुई, बिहार गजट में में प्रकाशित हुई, प्रकाशित। तो 1 अप्रैल 1949 को शासक की, की अनुमति, 13 अप्रैल 1949 को पहली बार बिहार गजट में प्रकाशित और 1 नवंबर 1949 से प्रभावी, केम इनटू फोर्स। प्रभावी मतलब प्रभाव में आया, केम इनटू फोर्स। क्लियर है आप लोगों को? अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं SPT एक्ट 1949, जिसको हम लोग पूरा अगर उसको बोलेंगे तो S Santhal Pargana tenancy under bracket supplementary provisions, उसके बाद ब्रैकेट बंद होगा, क्लोज होगा, एक्ट 1949।
मतलब संथाल परगना काश्तकारी अनुपूरक उपबंध कानून उन्नीस सौ उनचास, लेकिन शॉर्ट में इसको बोलते हैं SPT एक्ट। जैसे छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट को सीएनटी एक्ट, सिमिलरली इसको हम लोग बोलते हैं SPT एक्ट उन्नीस सौ उनचास। इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें नाइन चैप्टर्स हैं, नौ अध्याय हैं, चैप्टर्स हैं नाइन, और सेक्शंस इसमें हैं टोटल, धाराएं जो हैं, अनुच्छेद नहीं बोलते हैं, संविधान में अनुच्छेद बोलते हैं, एक्ट में सेक्शंस बोलते हैं बराबर। जो धाराएं हैं वो हैं बहत्तर, तो नौ अध्याय और बहत्तर धाराएं। और SPT एक्ट संपूर्ण संथाल परगना, मतलब होल संथाल परगना जो प्रमंडल है, अब तो वो कमिश्नरी हो गया, संपूर्ण संथाल परगना में लागू है। मतलब इसके अंतर्गत यह कहाँ कहाँ लागू होगा? संपूर्ण संथाल परगना कहने का मतलब हो गया दुमका, पूरा संथाल परगना मतलब दुमका हो गया, उसके बाद हो गया आपका गोड्डा, गोड्डा के बाद हो गया आपको पाकुड़, पाकुड़ के बाद हो जाएगा आपका साहेबगंज, साहेबगंज, उसके बाद आपको हो जाएगा जामताड़ा, या देवघर पहले लिख लीजिए, देवघर और जामताड़ा, मतलब जितने भी डिस्ट्रिक्ट संथाल परगना कमिश्नरी में आते हैं सब में ये लागू होगा जामताड़ा। और विशेष परिस्थिति में अगर लागू नहीं होगा तो क्यों नहीं लागू होगा और कहाँ नहीं लागू होगा, इस पर आगे हम लोग डिस्कस करेंगे। SPT एक्ट 1949 के मुख्य प्रावधान निम्नलिखित हैं। सबसे पहले इसमें हम लोग देखेंगे चैप्टर वन, चैप्टर वन, और इस चैप्टर वन में एक से चार तक कितने सेक्शंस हैं? सेक्शंस वन टू फोर। अब डिफरेंट सेक्शंस में क्या-क्या प्रावधान है इसको हम लोग देखिए। चैप्टर वन में सेक्शन एक से धारा एक से चार तक शामिल हैं और इसका शीर्षक है, इसका शीर्षक है प्रीलिमिनरी, प्रीलिमिनरी मतलब प्रारंभिक, इसके शीर्षक का नाम है प्रारंभिक। अब हम लोग देखेंगे धारा एक, चैप्टर वन में सेक्शन वन, सेक्शन वन में क्या है तो एक्ट का, इस एक्ट का संक्षिप्त नाम क्या होगा, शॉर्ट टाइटल, संक्षिप्त नाम क्या है इसका, ये लिखा हुआ है। उसके बाद इस एक्ट के प्रारंभ होने की तिथि, किस तिथि को यह प्रारंभ होगा, प्रारंभ होने की तिथि। और फिर है इसका विस्तार, विस्तार मतलब इसका एक्सटेंट, ये कहाँ कहाँ लागू होगा, इसका विस्तार।
तो संक्षिप्त नाम, प्रारंभ होने की तिथि और विस्तार का उल्लेख है। फिर इसमें लिखा हुआ है कि यह एक्ट, यह कानून जो है संथाल परगना भूधारण या काश्तकारी जो भी बोलिए, अनुपूरक उपबंध अधिनियम उन्नीस सौ उनचास कहलाएगा। यह एक्ट उस तारीख से लागू होगा जो राज्य सरकार अधिसूचना के द्वारा नियत करेगी, नोटिफाई करेगी, उस डेट से ये लागू होगा। और यह समस्त, इसका विस्तार क्या होगा, समस्त होल, मतलब जो होल संथाल परगना एरिया है वहाँ पर ये लागू होगा, होल संथाल परगना एरिया में ये लागू होगा। ये सेक्शन वन है। अब हम लोग देखेंगे सेक्शन टू, जो नेक्स्ट है वो है सेक्शन टू। सेक्शन टू में क्या है देखिए, धारा दो जो है वो बोलता है राज्य सरकार अधिसूचना के द्वारा, नोटिफिकेशन के द्वारा इस एक्ट मतलब SPT एक्ट या इसके किसी भाग को या इसके किसी पार्ट को संथाल परगना क्षेत्र से, संथाल परगना के किसी क्षेत्र से वापस ले सकती है। मतलब राज्य सरकार अगर चाहे तो नोटिफाई करके बोलेगी कि संथाल परगना के इस क्षेत्र में यह एक्ट लागू नहीं होगा, विड्रॉ कर लेगी और फिर पुनः उस क्षेत्र में लागू भी कर सकती है, फिर उसको अगेन उस क्षेत्र में इम्प्लीमेंट भी कर सकती है, एग्जीक्यूट भी कर सकती है। This is section two. अब हम लोग देख रहे हैं सेक्शन फोर। सेक्शन फोर मतलब SPT एक्ट का धारा चार, चैप्टर वन में। ये सेक्शन फोर क्या बोलता है? सेक्शन फोर में परिभाषाएं दी गई हैं, कुछ डेफिनेशंस हैं, परिभाषाएं कि जब SPT लागू होगा तो किसी खास शब्द का क्या मीनिंग निकाला जाएगा SPT को अप्लाई करने के लिए या उसको लागू करने के लिए। अब परिभाषाएं में सबसे पहले हम लोग देखेंगे कृषि वर्ष, एग्रीकल्चर ईयर, कृषि वर्ष। कृषि वर्ष किसको बोला, कृषि वर्ष का डेफिनेशन क्या है सेक्शन फोर में SPT एक्ट में? तो कृषि वर्ष का अर्थ जहाँ बंगाली वर्ष है, जहाँ बंगाली ईयर चलता है वहाँ बैसाख का पहला दिन, बैसाख महीना का पहला दिन, और जहाँ क्रॉप ईयर है, फसली वर्ष है, वहाँ आश्विन के प्रथम दिन से प्रारंभ होगा। मतलब जहाँ बंगाली वर्ष है, जहाँ बंगाली ईयर मनाया जाता है, वहाँ बैसाख का पहला दिन माना जाएगा कृषि वर्ष का प्रारंभ, और जहाँ फसली वर्ष है वहाँ आश्विन, आश्विन के प्रथम दिन से प्रारंभ होगा कृषि वर्ष। यही डेफिनेशन है इसमें। अब उसके बाद है आपका एबोरिजिनल। अगला जो टर्म है डेफिनेशन सेक्शन फोर में वो है एबोरिजिनल। एबोरिजिनल, जीनल, जिसको हम लोग हिंदी में अगर बोल सकिए तो मूल निवासी बोलिए, मूलवासी बोलिए। और ये एबोरिजिनल वर्ड SPT एक्ट में इसका क्या मीनिंग है, तो इसका आशय वैसे एबोरिजिनल ट्राइब, जो एबोरिजिनल ट्राइब हैं उसको भी बोला जाएगा एबोरिजिनल, या फिर जो एबोरिज-, सेमी एबोरिजिनल ट्राइब हैं, सेमी एबोरिजिनल ट्राइब उनको ही बोला जाएगा, या फिर एबोरिजिनल ट्राइब को ही बोला जाएगा, एबोरिजिनल सेमी एबोरिजिनल ट्राइब को ही बोला जाएगा, या फिर कास्ट, कोई कास्ट है उसको भी बोला जाएगा एबोरिजिनल, जाति को भी एबोरिजिनल की संज्ञा दी जाती है। और वैसा एबोरिजिनल ट्राइब, वैसा सेमी एबोरिजिनल ट्राइब या वैसा कास्ट जिसका शेड्यूल बी, जो शेड्यूल बना हुआ है SPT एक्ट में, उसके शेड्यूल बी में अगर वो मेंशन्ड है, उल्लेख है, तो वो क्या कहलाएगा, एबोरिजिनल कहलाएगा। या तो वो एबोरिजिनल ट्राइब हो सकता है, या सेमी एबोरिजिनल ट्राइब हो सकता है, या फिर जाति हो सकता है। शर्त है कि इसका उल्लेख शेड्यूल बी में हो। और शेड्यूल बी में जो 10 जाति या आदिवासी हैं, एबोरिजिनल ट्राइब हैं या सेमी एबोरिजिनल ट्राइब हैं या जाति हैं, ये 10 हैं जिनका उल्लेख शेड्यूल बी में है। जैसे इसमें बाउरी है, धांगर है, डोम है, हरी है, कोल है, कोरा है, मोहुली है, पहाड़िया है, रजवार है और संथाल है। तो एबोरिजिनल का मतलब हुआ शेड्यूल बी में जिस ट्राइब का या जिस जाति का, कोई ज़रूरी नहीं है कि वो ट्राइब ही हो, अगर जाति भी है तो उसका उल्लेख होगा, और अगर उल्लेख है तो वो एबोरिजिनल माना जाएगा संथाल परगना का। तो जैसे बाउरी जो है वो ट्राइब में नहीं आता है, जैसे आपको डोम जो है वो ट्राइब में नहीं आता है, ये जाति में आता है, लेकिन इसका शेड्यूल बी में उल्लेख है, इसलिए इसको एबोरिजिनल माना जाएगा, मतलब वहाँ का मूलवासी जो सबसे पहले वहाँ आकर बसा है। उसके बाद है आपको अगला जो डेफिनेशन है सेक्शन 4 में, वो है आयुक्त, कमिश्नर। कमिश्नर का मतलब हुआ संथाल परगना कमिश्नर का, कमिश्नरी का कमिश्नर, संथाल परगना प्रमंडल का जो प्रशासनिक हेड होगा उसको बोलेंगे आयुक्त, कमिश्नर बोलेंगे। उपायुक्त डीसी, डेप्यूटी कमिश्नर, दुमका, साहेबगंज, गोड्डा, देवघर, पाकुड़ और जामताड़ा का जो जिला का प्रशासनिक प्रमुख होगा, एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होगा, वो कहलाएगा डेप्यूटी कमिश्नर।
और इस एक्ट के उद्देश्य के लिए, इस एक्ट को अगर लागू करना है तो इसके पर्पस के लिए राज्य सरकार के द्वारा कोई ऑथराइज जो एडिशनल डिप्टी कमिश्नर होगा, एसडीओ होगा या डेप्यूटी कलेक्टर होगा, वो भी डीसी के रूप में मान्यता प्राप्त होगा, मतलब डीसी के बिहाफ में काम करेगा। तो अगर कोई डेप्यूटी कलेक्टर भी काम कर रहा है, कोई एडिशनल डिप्टी कलेक्टर कमिश्नर काम कर रहा है या एसडीओ काम कर रहा है, जो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ऑथराइज है कि SPT को लागू करने के उद्देश्य से वो काम करेगा, फंक्शन करेगा, तो वो भी डेप्यूटी कमिश्नर ही कहलाएगा, क्योंकि वो डेप्यूटी कमिश्नर के बिहाफ में फंक्शन कर रहा है। और जो एक और चीज़ है इसमें कि डीसी भी अगर किसी को ऑथराइज कर रहा है, किसी डिप्टी कलेक्टर को, डिप्टी कलेक्टर को आप SPT के लिए काम कीजिए, तो वो भी डिप्टी कमिश्नर ही के अंतर्गत ही शामिल होगा, मतलब उपायुक्त के अंतर्गत शामिल होगा। उसके बाद है अगला जो टर्म है, डेफिनेशन है, वो है उपसमाहर्ता, जिसको बोलते हैं डेप्यूटी कलेक्टर। जो आपका डीसी होता है झारखंड के चौबीसों जिला में, जो डेप्यूटी कमिश्नर है, वो डेप्यूटी कमिश्नर इसलिए कहलाता है क्योंकि वो उसको SPT या सीएनटी से रिलेटेड अधिकार प्राप्त है। उसकी स्वीकृति के बगैर सीएनटी और SPT में बहुत सारे ट्रांसफ़र नहीं होते हैं, अंतरण नहीं होता है। तो इसीलिए झारखंड में आप अगर बिहार में जाएंगे तो डीएम कहलाता है, डिस्ट्रिक्ट का हेड कहलाएगा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। अगर आप उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में जाएंगे तो कलेक्टर कहलाता है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर। तो हमारा जो डेप्यूटी कमिश्नर है वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर भी है और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट भी है। यहाँ चूँकि उसको ट्राइबल लैंड से रिलेटेड स्पेशल पावर मिले हुए हैं, इसलिए उसको बोलते हैं डेप्यूटी कमिश्नर। अब जो डेप्यूटी कमिश्नर है हमारा, चाहे वो रांची जिला का हो या मान लीजिए दुमका जिला का ही, दुमका डिस्ट्रिक्ट का ही डेप्यूटी कमिश्नर है, डीसी है, डेप्यूटी कमिश्नर। अब वो तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर भी है। अब उसके जो अधीन लोग काम करते हैं, जैसे प्रशासनिक सेवा से, झारखंड प्रशासनिक सेवा से आप सेलेक्ट होकर जाइएगा तो आप कहलाइएगा डेप्यूटी कलेक्टर। डेप्यूटी कलेक्टर इसलिए कहला रहे हैं कि आप डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के अधीन काम कर रहे हैं और डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर डीसी है। तो डेप्यूटी कलेक्टर इसमें असिस्टेंट कलेक्टर और सब ड्यूटी डेप्यूटी कलेक्टर भी शामिल होगा। ये अंग्रेज के ने इसको शुरू से डिसाइड किया होगा। अब है अगला डेफिनेशन है खास ग्राम। खास ग्राम का मतलब होता है संथाल परगना में वैसा गांव, संथाल परगना में वैसा गांव जहां न तो मूल रैयत है, नाइदर मूल रैयत और न ही जहां ग्राम प्रधान है। फॉर द टाइम बीइंग, कुछ समय के लिए, जिस समय आप उस गांव का स्टडी करने गए, अगर उस समय वहां पर कोई मूल रैयत नहीं है और कोई ग्राम प्रधान भी नहीं है, भले ही गांव में पहले मूल रैयत रहा हो, गांव में पहले मूल रैयत का एग्जिस्टेंस रहा हो, लेकिन वर्तमान में अगर किसी गांव में न तो मूल रैयत है और न ही ग्राम प्रधान है, तो ऐसे गांव को ही क्या बोला जाता है, खास ग्राम बोला जाता है, जहां दोनों का अस्तित्व नहीं हो।
और जैसे ही ग्राम प्रधान की नियुक्ति होती है, जैसे ही ग्राम प्रधान का अपॉइंटमेंट होगा, नियुक्ति होगी, तो खास ग्राम जो है वो गैर खास ग्राम में परिवर्तित हो जाता है। और गैर खास ग्राम का मतलब हुआ वैसा गांव जहां या तो मूल रैयत है या ग्राम प्रधान है। अगर मूल रैयत या ग्राम प्रधान में से कोई भी है किसी गांव में तो उसको बोलेंगे गैर खास ग्राम, और दोनों नहीं है तो उसको बोलेंगे खास ग्राम, मतलब सरकारी गांव। तो जैसे ही ग्राम प्रधान की नियुक्ति होती है, खा-, खास ग्राम जो है वो गैर खास ग्राम में परिवर्तित हो जाता है। और मूल रैयत के वंशज के न होने, और अगर मूल रैयत का कोई वंशज नहीं बच गया या प्रधान का निष्कासन हो जाता है, जो गांव का प्रधान है उसका डिसमिसल हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में जो गैर खास गांव है वो खास गांव में परिवर्तित हो जाता है। डेफिनेशन इसका यही है। अर्थात सिर्फ गैर खास ग्राम की स्थिति में ही मूल रैयत या ग्राम प्रधान का पद विद्यमान है। तो यहाँ एक चीज़ आपको स्पष्ट रूप से समझना है, खास गांव जहाँ खास ग्राम मतलब जहाँ न तो न तो मूल रैयत, न तो मूल रैयत और न ही और न ही ग्राम प्रधान, दोनों नहीं है। ये खास ग्राम हुआ, सॉरी हाँ खास ग्राम हुआ, ठीक है, ये न तो मूल रैयत और न ही ग्राम प्रधान। अब जैसे ही मूल रैयत, जैसे ही ग्राम प्रधान की नियुक्ति होती है, आपको बताया है कि SPT एक्ट में ग्राम प्रधान की नियुक्ति होती है, वो वंशानुगत होता है लेकिन वो डीसी के द्वारा नियुक्त होता है और डीसी, डीसी इस पावर को डेलीगेट कर देता है किसमें, एसडीओ में। जैसे ही किसी गांव में ग्राम प्रधान की नियुक्ति हो जाएगी, वो ग्राम क्या होगा, जैसे ही नियुक्ति होगी, जैसे ही ग्राम प्रधान की नियुक्ति, प्रधान की नियुक्ति खास ग्राम गैर खास ग्राम में परिवर्तित, गैर खा, गैर खास ग्राम का गैर खास ग्राम में परिवर्तन में परिवर्तन। तो यहाँ पर दो चीज़ क्लियर कर लीजिए। खास गांव का मतलब होता है वैसा गांव जहां न तो मूल रैयत है और न ही ग्राम प्रधान है, भले ही अतीत में रहा हो, पहली बात। और गैर खास ग्राम का मतलब होता है जहां या तो मूल रैयत है या फिर ग्राम प्रधान है। तो जैसे ही ग्राम प्रधान की नियुक्ति होगी, खास ग्राम किसमें बदल जाएगा, गैर खास ग्राम में परिवर्तित हो जाता है। मुझे प्रतीत हो, मुझे लगता है कि आप इस चीज़ को अच्छी तरह समझ रहे होंगे। अब अगला डेफिनेशन है इसमें भूस्वामी। भूस्वामी जिसको बोलते हैं लैंड लॉर्ड।
अब देखिए लैंडलॉर्ड SPT के डेफिनेशन में, SPT एक्ट में लैंडलॉर्ड का क्या डेफिनेशन है सेक्शन चार में। भूस्वामी ग्राम प्रधान या मूल रैयत के अलावा, ये दोनों के अलावा वैसा व्यक्ति जो लगान पाने का अधिकार रखता हो, जिसको रेंट जमा करता हो रैयत, वो भूस्वामी कहलाएगा। और भूस्वामी में आपको पहले ही बताए हैं हम कि इसमें प्रोपराइटर होंगे, टेन्योर होल्डर होगा, घटवाल होगा और सरकार शामिल है। ये आपको SPT एक्ट के सेक्शन फोर में भूस्वामी को डिफाइन कर रहा है। अब नॉन एबोरिजिनल किसको कहेंगे? वैसा व्यक्ति जिसका शेड्यूल बी में उल्लेख नहीं है। अगर किसी का शेड्यूल बी में उल्लेख है तो वह एबोरिजिनल है, और वैसा ट्राइब या वैसा जाति जिसका शेड्यूल बी में उल्लेख नहीं है वो कहलाएगा नॉन एबोरिजिनल। अब उसके बाद एक टर्म है रैयत। वैसा व्यक्ति जो भूस्वामी नहीं है और स्वयं या परिवार, जो भूस्वामी नहीं है, जो लैंडलॉर्ड नहीं है, और स्वयं या परिवार के सदस्य या भाड़ा के नौकर के द्वारा खेती के उद्देश्य से भूमि को होल्ड करता है, लैंड को होल्ड करता है या भूमि धारण करता है, रैयत कहलाएगा। मतलब खेती करता है और इसके बदले में जो लैंडलॉर्ड है उसको लगान देता है, रैयत कहलाएगा। ये SPT एक्ट में भी हम बताए हैं। तो रैयत जो है भूस्वामी रैयत नहीं होता है। तो वैसा व्यक्ति जो भूस्वामी नहीं है, लैंडलॉर्ड नहीं है और स्वयं या परिवार के सदस्य या भाड़ा के नौकर के द्वारा खेती करता है, ज़मीन पर खेती करता है, ज़मीन को खेती के लिए रखता है, रैयत कहलाएगा। और रैयत के अंतर्गत ऐसे व्यक्ति के उत्तराधिकारी जो उसके सक्सेसर होंगे, जो इनहेरिटेंस में आएगा, मतलब जो बेटा है वो फिर क्या हो जाएगा, वो भी रैयत कहलाएगा। अब अगला डेफिनेशन है इसमें लगान। किसी गांव के प्रधान या मूल रैयत के द्वारा मुद्रा के रूप में, मतलब जो ग्राम प्रधान है, मूल रैयत है, वो रैयत से क्या करता है, टैक्स कलेक्ट करता है और फिर उसको किसको जमा करता है, सरकार को जमा कर देता है। हम पहले भी बताए हैं। तो SPT एक्ट में जो ग्राम प्रधान है और जो मूल रैयत है उसको राजस्व न्यायालय के समान अधिकार प्राप्त है। वो लैंड को, लैंड से रेवेन्यू को कलेक्ट करेगा, लगान कलेक्ट करेगा और वो जमा कर देगा सरकार को। तो किसी गांव के प्रधान या मूल रैयत के द्वारा मुद्रा के रूप में, मनी के रूप में भूस्वामी को दी जाने वाली विधि सम्मत राशि जो लीगली डिफाइंड है, लॉफुल है, वैसी राशि को ही क्या बोलते हैं, लगान कहते हैं। इसके बाद है आपको भूधारक। भूधारक का मतलब हुआ काश्तकार कहिए या इसी को भूधारक बोलता है, जिसका मतलब होता है टेनेंट, इसी से नाम पड़ा है टेनेंसी। भूधारक को अंग्रेजी में क्या बोलेंगे, टेनेंट। इसमें कौन शामिल होगा, टेन्योर होल्डर। इसमें टेन्योर होल्डर शामिल हो जाएगा। उसके बाद आपको ग्राम प्रधान शामिल होगा, ग्राम प्रधान शामिल होगा इसमें, ठीक है, और मूल रैयत, ये सब क्या कहलाएंगे? टेनेंट कहलाएंगे, मूल रैयत। अब उसके बाद आपको एक टर्म है विलेज कम्युनिटी, ग्राम समुदाय। वैसा व्यक्ति जिसकी उपा जिस जिसकी उपायुक्त या अधिकृत अधिकारी के द्वारा नियुक्ति होती है, जिसको डीसी या ऑथराइज ऑफिसर नियुक्त करता है, वो गांव का हेड कहलाएगा, ग्राम प्रधान कहलाएगा। ऐसे व्यक्ति को ग्राम प्रधान का पद धारण करने का अधिकार है और ऐसा व्यक्ति क्या करेगा? विलेज हेडमैन का पोस्ट होल्ड करेगा, क्योंकि वो डीसी के द्वारा या डीसी के द्वारा जो ऑथराइज ऑफिसर हैं एसडीओ के द्वारा नियुक्ति की जा रही है। और जो गांव का प्रधान है वो संथाल परगना में क्या कहलाता है? वो प्रधान के नाम से जाना जाएगा, मुस्तजिर के नाम से जाना जाएगा, मांझी, कुछ क्षेत्रों में मांझी भी कहलाता है, या किसी अन्य नाम से जाना जाएगा। लेकिन जो ग्राम प्रधान है इसमें मूल रैयत शामिल नहीं है। ये बार बार हम स्पष्ट रूप से बताए हैं कि इसमें मूल रैयत शामिल नहीं है। तो मूल रैयती गांव अलग होता है और प्रधानी गांव अलग होता है, ये हम आपको पहले बता चुके हैं। अब हम लोग देखेंगे चैप्टर टू। नेक्स्ट है हमारा चैप्टर टू। चैप्टर टू में आपको चैप्टर टू, इसका शीर्षक क्या है? इसका जो शीर्षक है वो है विलेज हेडमैन एंड मूल रैयत। इसका शीर्षक है ग्राम प्रधान और मूल रैयत, विलेज हेडमैन एंड मूल रैयत रैयत। और ये शीर्षक है इसका। जैसे पहला चैप्टर का शीर्षक था प्रीलिमिनरी, प्रारंभिक, उसी तरह से चैप्टर टू का शीर्षक है विलेज हेडमैन एंड मूल रैयत। और इसमें आपको चैप्टर टू में सेक्शन पाँच से ग्यारह शामिल हैं, फाइव टू एलेवन। अब सबसे पहले हम लोग देखेंगे सेक्शन फाइव। इसमें जो सबसे पहले हम लोग देखेंगे वो है सेक्शन फाइव। सेक्शन फाइव में बोलता है कि इसमें क्या है, ग्राम प्रधान खास ग्राम के, जो खास विलेज है, खास ग्राम है, उसके प्रधान की नियुक्ति कैसे होगी? क्योंकि खास ग्राम वैसा गांव है जहां ना तो ग्राम प्रधान है ना मूल रैयत है। लेकिन जैसे ही खास ग्राम में ग्राम प्रधान की नियुक्ति होती है, वो खास ग्राम गैर खास ग्राम में परिवर्तित हो जाता है, हम पहले ही बता चुके हैं। तो खास ग्राम के प्रधान की नियुक्ति का इसमें प्रावधान है, प्रोविज़न है। और ग्राम प्रधान की नियुक्ति वंशानुगत होती है। हम बताएं कि जो वंशानुगत वंशा वंशानुगत होती है, मतलब वंशानुगत के आधार पर, हेरिडिटरी के आधार पर क्या होता है, ग्राम प्रधान की नियुक्ति होती है।
अब ये कैसे होती है सो देख लीजिए। तो जो ग्राम प्रधान है वो उसी गांव का निवासी होना चाहिए, मतलब village headman must be a resident of the village, उसी गांव का नियुक्ति का निवासी होना चाहिए, या उसका जो अस्थाई घर हो, परमानेंट होम हो, वो गांव के एक माइल, किलोमीटर नहीं, गांव के एक मील के अंदर होना चाहिए, तभी उस व्यक्ति की नियुक्ति ग्राम प्रधान के रूप में होगी। पहले भी बता चुके हैं हम। और गांव के कम से कम दो तिहाई जमाबंदी रैयत, जो दो तिहाई जमाबंदी रैयत है, उनकी सहमति से जो डीसी होता है वो प्रधान की नियुक्ति की घोषणा डिक्लेयर करता है कि प्रधान की नियुक्ति की घोषणा की जाएगी और उसकी प्रक्रिया की शुरुआत करता है, उसके प्रोसेस को स्टार्ट कर देता है, प्रोसीजर को स्टार्ट करता है। ये सेक्शन फाइव में है, चैप्टर टू के सेक्शन फाइव में। अब है कि जो ग्राम प्रधान है इसको गांव से लैंड रेवेन्यू मतलब भू राजस्व के को वसूलने का भी अधिकार है। ये पहले भी हम बता चुके हैं, भू राजस्व की वसूली का अधिकार होता है ग्राम प्रधान को। अब हम लोग देखेंगे इसी धारा में SPT एक्ट में एक चीज़ आप जान लीजिए कि ग्राम प्रधान की तो यहाँ पर बात हो रही है सेक्शन फाइव में। SPT एक्ट में मूल रैयत की कोई परिभाषा नहीं है, मूल रैयत को डिफाइन नहीं किया गया है। मूल रैयत यूजुअली क्या होता है, गांव का मूल संस्थापक या उसका वंशज, और जिसको भू राजस्व वसूली का अधिकार है, जो लैंड रेवेन्यू को कलेक्ट कर सकता है। जब हम गांव का टाइप्स बता रहे थे, टाइप्स ऑफ विलेजेस, तो हमने बताया था कि तीन तरह के गांव हैं, मूल रैयती गांव, प्रधानी गांव और खास गांव। हम अच्छी तरह से वहां पर एक्सप्लेन कर चुके हैं। अब हम लोग देखेंगे सेक्शन सिक्स। अब हम लोग देखेंगे सेक्शन सिक्स मतलब धारा छः। इसमें प्रावधान है कि जब किसी गांव के ग्राम प्रधान की मृत्यु हो जाती है, in case of death of village headman of the village, मतलब जब किसी गांव का ग्राम प्रधान की मृत्यु मृत्यु हो जाती है तो गांव का लैंडलॉर्ड जो भूस्वामी है तीन महीने के अंदर डीसी को इसकी सूचना देगा, विद इन थ्री मंथ्स। ये सब प्रश्न पूछा जा सकता है कितने महीने के अंदर सूचना देगा, ताकि ग्राम प्रधान की नियुक्ति हो सके, जो नया ग्राम प्रधान है उसको अपॉइंट किया जा सके। अब हम लोग देखते हैं सेक्शन सेवन, धारा सात में उल्लेख है ग्राम प्रधान को नियुक्ति के पश्चात एक पट्टा दिया जाएगा, एक उसको पट्टा दिया जाएगा ग्राम प्रधान को नियुक्ति के पश्चात। और ग्राम प्रधान को एक प्रेस्क्राइब्ड फॉर्म में, मतलब विहित प्रपत्र में कबूलियत लिखना पड़ सकता है।
वो कबूलियत उसमें लिखेगा एक प्रेस्क्राइब्ड फॉर्म में। अपने कार्यों के निष्पादन में जो ग्राम प्रधान होगा वो राज्य सरकार के द्वारा बनाए गए रूल्स, नियमों से शासित होगा। राज्य सरकार जो भी नियम बनाएगी उसी से वो शासित होगा, एडमिनिस्टर होगा अपने कार्यों के निष्पादन में। अब है सेक्शन एट। सेक्शन एट में उल्लेख है कि सेक्शन एट में उल्लेख है कि जब कभी भी सेक्शन एट में उल्लेख है कि जब कभी आखिरी ग्राम प्रधान के, जो लास्ट ग्राम प्रधान था, विलेज हेडमैन था, उसके उत्तराधिकारी के अलावा, उसका जो सक्सेसर होगा उसके अलावा अगर अन्य व्यक्ति की ग्राम प्रधान के रूप में नियुक्ति होती है, मान लीजिए उसका कोई सक्सेसर नहीं है, तो किसी व्यक्ति की ग्राम प्रधान के रूप में नियुक्ति हो सकती है, हमने पहले बताया है, या उसका जो उसका जो मेल हेयर है वो क्या है, वो उसका जो एल्डेस्ट सन है वो अयोग्य है, फिट नहीं है, उस पर क्रिमिनल केस है, तब क्या होगा कि ग्राम प्रधान के उत्तराधिकारी के अलावा किसी अन्य व्यक्ति की अगर ग्राम प्रधान के रूप में नियुक्ति होती है तो लैंडलॉर्ड का यह कर्तव्य होगा, ड्यूटी होगा कि वह ग्राम प्रधान को नियुक्ति की तारीख से तीन माह के अंदर, जिस दिन उसका अपॉइंटमेंट हो रहा है उस डेट से विद इन थ्री मंथ्स, तीन माह के अंदर मूल जमाबंदी, मतलब ओरिजिनल जो जमाबंदी है या इसकी कॉपी और रिकॉर्ड ऑफ राइट्स उपलब्ध करा देवे, ताकि वो समझे कि हमको क्या-क्या करना है। अब इसके बाद है सेक्शन नाइन, हम लोग देखेंगे सेक्शन नाइन। सेक्शन नाइन में उल्लेख है कि ग्राम प्रधान को, ग्राम प्रधान अपना पद ट्रांसफ़र नहीं कर सकता है, जो उसको पोस्ट मिला हुआ है, जो ऑफिस मिला हुआ है, उसको ट्रांसफ़र नहीं करेगा, पदांतरण नहीं करेगा। मतलब अपने पोस्ट को ट्रांसफ़र करने का, अपने पद को ट्रांसफ़र करने का कोई अधिकार ग्राम प्रधान को नहीं होगा। मतलब ग्राम प्रधान का पद जो है वो नॉन ट्रांसफरेबल है। और फिर है कि मूल रैयत को यह परंपरागत अधिकार है, जो मूल रैयत है उसको ट्रेडिशनल राइट है कि वह अपने कुछ अधिकारों का हस्तांतरण करे, वो ट्रांसफ़र कर सकता है, लेकिन यह मूल रैयत के प्राइवेट या ऑफिशियल होल्डिंग तक ही सीमित है। जो उसका निजी जोत होगा और जो सरकारी जोत है उसी तक सीमित है। और जिसको क्या बोलते हैं, प्राइवेट होल्डिंग को बोलते हैं मूल रैयत का जोत और ऑफिशियल होल्डिंग को बोलते हैं मूल रैती जोत। और हमने बताया है कि जब जो मूल रैयत है अगर वो अपना पूरा जोत एक बार में किसी को सेल कर देता है तो जो व्यक्ति उसको खरीदता है वो क्या होगा, वो उस पूरे ज़मीन का अधिकारी हो जाएगा और साथ ही एसडीओ के द्वारा वो मूल रैयत रिकॉग्नाइज किया जाएगा। और ऐसी स्थिति में जो मूल रैयती जोत से संबंधित जो भी अधिकार है वो भी ऐसे व्यक्ति को प्राप्त हो जाएगा। अब हम लोग देखते हैं सेक्शन टेन।
सेक्शन टेन में क्या बात कहा गया है सर देखिए, वैसी भूमि जिसका रिकॉर्ड ऑफ राइट्स मतलब खतियान, और संथाल परगना में आप जानते हैं खतियान को लोकप्रिय रूप से बोला जाता है पर्चा, तो वैसी भूमि जिसका रिकॉर्ड ऑफ राइट्स खतियान या पर्चा में उल्लेख नहीं है, मूल रैयत का जोत या मूल रैयती जोत के रूप में माना या जाना नहीं जाएगा। मतलब मूल रैयत का जोत और मूल रैयती जोत का उल्लेख खतियान में होना चाहिए। अगर खतियान में उल्लेख नहीं है तो वैसे ज़मीन को न तो मूल रैयत का जोत माना जाएगा और न तो मूल रैयती जोत माना जाएगा। वैसी कोई भी बंजर भूमि जिसे मूल रैयत या सह मूल रैयत को मूल रैयत ने आबाद किया है, अथवा कोई भी वैसी रिक्त भूमि जो मूल रैयत के दखल में है, उसके कब्जा में है, उसके पोजेशन में है, वो अहस्तांतरणीय रैयती ज़मीन माना जाएगा, वो नॉन ट्रांसफरेबल रैयती ज़मीन होगा। क्योंकि जो मूल रैयत है वो क्या किया है, कोई बंजर भूमि को आबाद किया है, मूल रैयत या सह मूल रैयत मिल करके, और कोई वैसी रिक्त भूमि जो मूल रैयत के कब्जा में है, उस वैसी जो रैयती ज़मीन होगी, वैसी जो रैयती ज़मीन होगी वो अहस्तांतरणीय होगी, मतलब वो नॉन ट्रांसफरेबल होगी, क्योंकि वो तो सरकारी ज़मीन को कब्जा में रखे हुए है या फिर उसको आबाद किया है, कल्टीवेबल बनाया है। मूल रैयत का पद सी एन टी के भुइहरी या मुंडारी खुटकटीदारी से साम्य रखती है। अगर आप कंपेयर कीजिएगा तो सी एन टी में जो मुंडारी खुटकटीदार हैं या भुइहर है, original founder of the village जिनको बोलते हैं, गांव का मूल प्रवर्तक, उसी से मिलता जुलता है मूल रैयत का पद। दोनों गांव के मूल प्रवर्तक के वंशज होते हैं और उत्तराधिकारी हैं, उनके वंशज हैं, डिसेंडेंट हैं और उसके सक्सेसर हैं। इन दोनों में भू, दोनों को भू राजस्व संग्रहण का अधिकार प्राप्त है। आप जानते हैं भूइहर को भी प्राप्त है और मुंडारी खुटकटीदार को सी एन टी में, और सिमिलरली जो मूल रैयत है उसको प्राप्त है SPT एक्ट में। और मूल रैयत का पद भी क्या है, वंशानुगत है, हेरिडिटरी है। तो ये चैप्टर टू में हमने इंपॉर्टेंट प्रोविजंस देख लिया। अब हम लोग चैप्टर थ्री में आते हैं। Now let us come to chapter three. Chapter three, chapter three इसका शीर्षक है रैयत्स। इसका शीर्षक दिया गया है रैयत्स, मतलब रैयत से रिलेटेड इसमें प्रोविजंस है, रैयत्स। और ये आपको सेक्शन बारह से छब्बीस तक है, सेक्शन बारह से छब्बीस। अब हम लोग देखेंगे अब हम लोग इसमें देखेंगे, सबसे पहले हम लोग देखते हैं सेक्शन बारह। सेक्शन बारह में बोलता है कि रैयत तीन प्रकार के होंगे, थ्री टाइप्स ऑफ रैयत्स। SPT एक्ट में जो रैयत्स होंगे वो तीन प्रकार के होंगे, थ्री टाइप्स ऑफ रैयत्स। अब ये कौन कौन से होंगे, तो पहला जो है वो बोलता है जमा, हाँ, निवासी जमाबंदी रैयत, निवासी जमाबंदी रैयत। दूसरा जो है वो है गैर निवासी, मतलब ये रेजिडेंट जमाबंदी रैयत है। दूसरा है गैर निवासी, नॉन रेजिडेंट, गैर निवासी जमाबंदी रैयत। और तीसरा जो है वो है नूतन रैयत, नया रैयत या नूतन रैयत, ठीक है, नया, नूतन ही लिखिए, नूतन का मतलब ही होता है नया, नूतन रैयत। ये तीन प्रकार के रैयत का उल्लेख है आपको सेक्शन बारह में। अब पहला जो है वो है निवासी जमाबंदी रैयत। वैसा व्यक्ति जो जमाबंदी रैयत के रूप में रिकॉर्डेड है, जो वहाँ पर रिकॉर्ड ऑफ राइट्स है उसमें वो जमाबंदी रैयत के रूप में उसका नाम दर्ज है, और स्वयं या इनका परिवार, वो खुद उस गांव में रहता है या इनका परिवार उस गांव में रहता है जिस गांव में वह जमाबंदी रैयत के रूप में दर्ज है रिकॉर्ड ऑफ राइट्स में, खतियान में, उसको बोलेंगे निवासी जमाबंदी रैयत। दूसरा जो है वो है गैर निवासी जमाबंदी रैयत, नॉन रेजिडेंट। वैसा व्यक्ति जो किसी गांव में जमाबंदी रैयत के रूप में रिकॉर्डेड है, मतलब उसका अभिलेखित है, लेकिन स्वयं या इनका परिवार उस गांव में निवास नहीं करता है, उस गांव में रहते नहीं है, न तो खुद रहते हैं न इनका परिवार रहता है। उसके बाद है नूतन रैयत, जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं न्यू रैयत। वैसा व्यक्ति जो नए रैयत के रूप में रिकॉर्डेड है या अभिलेखित है। तो ये तीन तरह के रैयत हैं वहाँ, निवासी जमाबंदी, रेजिडेंट जमाबंदी रैयत, नॉन रेजिडेंट जमाबंदी रैयत और नूतन रैयत। अब हम लोग इसी चैप्टर में देखेंगे, ये सेक्शन बारह था, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं सेक्शन तेरह। सेक्शन तेरह, सेक्शन तेरह में हम लोग को क्या लिखा गया है इसमें, सेक्शन तेरह में बोला गया है कि रैयत अपनी ज़मीन का किन तरीकों से उपयोग करेगा, अपनी भूमि का उपयोग कैसे कर सकता है।
तो इसमें भी बोला गया है कि जैसे S P C N T act में बोला गया था कि स्थानीय प्रचलन या रीति रिवाज के अनुसार अपनी ज़मीन का उपयोग कर सकता है और ज़मीन का वैसा उपयोग करेगा जो ज़मीन के भौतिक मूल्य को, जो मटेरियल वैल्यू है उसको इम्पेयर न करता हो, मतलब नष्ट न करता हो और खेती के अयोग्य न बना देवे, मतलब खेती के लिए अनुपयुक्त नहीं बनाना है, वैसा उपयोग करना है कि उस पर फिर खेती हो सके। अब SPT एक्ट की धारा सेक्शन 15, 16, 17 और 18, इसमें बोला गया है कि ज़मीन के उपयोग से संबंधित कुछ अधिकार रैयत को दिए गए हैं जो ज़मीन के भौतिक मूल्य को नष्ट करने वाला नहीं है या जोत को, जोत के मतलब खेती के अयोग्य बनाने वाला नहीं है। मतलब अगर सेक्शन 15, 16, 17 और 18 के अनुसार कोई रैयत खेती कर रहा है ज़मीन पर, ज़मीन का उपयोग कर रहा है, भूमि का उपयोग कर रहा है, तो वह माना जाएगा कि सही है और माना जाएगा कि ज़मीन के भौतिक मूल्य को नष्ट करने वाला नहीं है और इसको खेती के अयोग्य बनाने वाला नहीं है। अब उसको फिर बोलता है सेक्शन 14, नेक्स्ट है सेक्शन 14 धारा 14। 13 में हमने बताया कि ज़मीन का उपयोग कैसे करेगा, लिखा हुआ है। अब है धारा 14, यदि रैयत धारा 13 में बताए गए तरीकों से भूमि का उपयोग नहीं करता है, जो 13 में बताया गया है, अगर उसके अनुसार भूमि का उपयोग नहीं करता है तो भूस्वामी जो लैंडलॉर्ड है वो उपायुक्त की अनुमति, हाँ उपायुक्त की अनुमति से, डीसी की अनुमति से रैयत को ज़मीन से बेदखल कर देगा। और अगर डीसी की अनुमति नहीं है तो रैयत को ज़मीन से बेदखल नहीं कर सकता। मतलब अगर 13 के अनुसार ज़मीन का उपयोग नहीं कर रहा है तो भूस्वामी डीसी की अनुमति के बगैर रैयत को ज़मीन से बेदखल नहीं कर सकता है। मतलब बेदखल करने के लिए डीसी की अनुमति आवश्यक होगी। और ऐसे भी हमने बताया कि सीएनटी और SPT एक्ट दोनों में डीसी को बहुत सारा पावर मिला हुआ है। अब है सेक्शन 15, रैयत जो है वो भूमि पर स्वयं या अपने परिवार के घरेलू और कृषि उद्देश्य के लिए, डोमेस्टिक और एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए, बगैर किसी शुल्क के, उसके लिए उसको कोई टैक्स नहीं देना होगा, बगैर किसी शुल्क के ईंट और खपड़ा बनाने का उसको अधिकार है। इसके लिए सरकार को कोई शुल्क नहीं देना होगा। शर्त है कि स्वयं और अपने परिवार के घरेलू और कृषि उद्देश्य के लिए होना चाहिए, कॉमर्शियल नहीं होना चाहिए। उसके बाद है सेक्शन 16, रैयत अपनी भूमि पर बांध, आहर का निर्माण कर सकता है और मछली पालन और अन्य उत्पाद, और उसमें जो आहर है, तालाब है, उसमें मछली को पालेगा और अन्य उत्पाद का उपभोग कर सकता है। ये सब अधिकार है उसको।
उसके बाद है सेक्शन 17, रैयत को अपनी भूमि पर वृक्ष मतलब पेड़ लगाने, उद्यान लगाने, ऑर्चर्ड जिसको बोलते हैं, और बांस लगाने का अधिकार है। और इसको काटने, गिराने और नियोजन, उसको प्लानिंग करने का भी अधिकार है, जैसा चाहेगा यूज करेगा। लेकिन इसमें एक जो कंडीशन है वो है कि लेकिन एसडीओ की स्वीकृति के बगैर महुआ का पेड़ नहीं काट सकता है। महुआ के पेड़ को रैयत को अगर काटना है अपनी ही ज़मीन पर तो भी उसके लिए एसडीओ से उसको स्वीकृति लेना होगा। रैयत को भूमि पर स्थित पेड़ या बांस के फल फूल और अन्य उत्पादों के उपयोग का अधिकार होगा। पेड़ अपनी ज़मीन पर वो पेड़ लगाया है तो उसमें फल फूल जो भी होगा या अदर प्रोडक्ट्स जो होगा पेड़ से निकलेगा, वो सबका उपयोग करेगा। लेकिन महुआ का पेड़ काटने से पहले एसडीओ का परमिशन लेना पड़ेगा। रैयत को अपनी भूमि पर लगाए गए पेड़ पर बगैर शुल्क के लाह और रेशम कीड़ा भी पालने का अधिकार होगा। लाह का कीड़ा को भी उस पर पाल सकता है और रेशम का कीड़ा भी पाल सकता है, बगैर किसी शुल्क मतलब सरकार को टैक्स दिए हुए। अब है सेक्शन 18 बोलता है कि रैयत को स्वयं और अपने परिवार के सदस्यों के घरेलू और कृषि उद्देश्य के लिए अपनी ज़मीन पर कच्चा और पक्का भवन खड़ने, खड़ा करने का अधिकार है। कच्चा बिल्डिंग भी खड़ा कर सकता है और पक्का बिल्डिंग भी, लेकिन शर्त है कि स्वयं और अपने परिवार के घरेलू और कृषि उद्देश्य के लिए ऐसा कर सकता है, कॉमर्शियल यूज के लिए नहीं। ऐसा नहीं कि उस पर बैंक्वेट हॉल बना लेगा। धारा तेरह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह में रैयत को स्वयं या अपने परिवार के घरेलू और कृषि उद्देश्य के लिए ज़मीन के उपयोग का अधिकार है। इसके अलावा ज़मीन का कोई अन्य उद्देश्य के लिए उपयोग नहीं कर सकता है। अर्थात रैयत को भूमि के उपयोग का सीमित अधिकार है, लिमिटेड पावर है SPT एक्ट में। उपयोग भी के लिए भी उसको बहुत सीमित अधिकार दिया गया है। अब है section 20। Now let us come to इस चैप-, इस चैप्टर में हम लोग देखेंगे सेक्शन 20। SPT एक्ट में आप देखेंगे सेक्शन 20 जो है बोलता है कि भूमि का हस्तांतरण नहीं होगा। रैयत जो है बिक्री, सेल, दान, बंधक या संविदा मतलब मॉर्गेज या एग्रीमेंट के आधार पर सेल करके, गिफ्ट करके अपनी भूमि को ट्रांसफ़र नहीं कर सकता। मतलब रैयत को ज़मीन के हस्तांतरण का अधिकार ही नहीं है SPT एक्ट के सेक्शन 20 में। अर्थात आदिवासी और गैर, और SPT एक्ट के सेक्शन 20 में बोलता है कि आदिवासी हो चाहे गैर आदिवासी हो, कोई भी जो है वहाँ पर संथाल परगना में अपनी ज़मीन को बेच नहीं सकता, उसको ट्रांसफ़र नहीं कर सकता। मतलब आदिवासी और गैर आदिवासी दोनों की जो ज़मीन है SPT एक्ट के सेक्शन 20 के अनुसार वो अहस्तांतरणीय है, नॉन ट्रांसफरेबल है।
फिर बोलता है कि डीसी के लिखित स्वीकृति से, डीसी के लिखित स्वीकृति से डीसी अगर रिटर्न परमिशन दे रहा है तो शराब दुकान के लिए अधिकतम एक वर्ष की अवधि के लिए ज़मीन को लीज पर दे सकता है। उसका पीरियड है एक वर्ष और कंडीशन है with the permission of DC और शराब दुकान के लिए, लीकर शॉप के लिए। अब हम लोग देखते हैं कि इसी सेक्शन 20 में फिर बोलता है कि डीसी की लिखित स्वीकृति से, डीसी के रिटर्न परमिशन से संथाल रैयत, जो संथाल रैयत है, मतलब यहाँ पर संथाल की सिर्फ बात की गई है, अपनी बहन या बेटी को ज़मीन उपहार के रूप में दे सकता है, गिफ्ट कर सकता है संथाली रैयत, दूसरा कोई नहीं, संथाल जनजाति का जो रैयत है वही अपनी बहन या बेटी को ज़मीन उपहार के रूप में देगा। फिर बोलता है कि डीसी की लिखित स्वीकृति से कोई एबोरिजिनल रैयत, एबोरिजिनल रैयत मतलब जिसका शेड्यूल बी में उल्लेख है, एबोरिजिनल रैयत जो है वो डीसी की लिखित स्वीकृति से अधिकतम आधा एकड़ ज़मीन, मतलब हाफ एकड़ ज़मीन जो है मैक्सिमम अपनी विधवा माँ जो विडो मदर है या अपनी मृत्यु के पश्चात अपनी पत्नी को जीवन यापन के लिए दे सकता है। मतलब ये डिक्लेयर करेगा कि हमारा डेथ हो जाएगा तो हमारी पत्नी को जीवन यापन के लिए इतना आधा एकड़ ज़मीन दिया जाएगा या विधवा माँ को देगा। फिर इसमें सेक्शन 20 में प्रावधान है कि यदि किसी भी समय डीसी को यह सूचना मिलती है, उसको इन्फॉर्मेशन मिलता है कि किसी एसटी रैयत की ज़मीन, जो आदिवासी रैयत है उसकी ज़मीन का गलत तरीके से ट्रांसफ़र हुआ है, तो ऐसी स्थिति में वो जांच करवाएगा, इंक्वायरी करवाएगा और ऐसी ज़मीन को फिर खाली करवाएगा और गैर आदिवासी रैयत और आदिवासी रैयत को, सॉरी, उसको खाली करवाएगा और आदिवासी रैयत को वापस करवा देगा। जो ट्राइबल रैयत है उसको फिर से उसको लैंड को रिस्टोर करवा देगा उसके। यदि ज़मीन लेने वाले ने अंतरण, ज़मीन लेने वाला जो ज़मीन को खरीदा है या ज़मीन का जो इसको अंतरण हुआ है संथाल परगना में, अंतरण के 30 वर्षों के अंदर वो जब ट्रांसफ़र हुआ ज़मीन का, गलत तरीके से हुआ, सही तरीके से हुआ नहीं, अंतरण हुआ, ट्रांसफ़र हो गया, और अंतरण के 30 साल के अंदर अगर उस पर कोई भवन या संरचना बना लिया है, स्ट्रक्चर या बिल्डिंग खड़ा किया है, तो डीसी इसे छः माह या अधिकतम एक्सटेंडेड पीरियड दो वर्ष के अंदर बोलेगा कि संरचना को हटा लो, नहीं तो फिर डीसी खुद हटवा देगा। ये आपको हम सीएनटी एक्ट में भी बताए हैं, तीस वर्ष का जो पीरियड है। यदि डीसी इस बात से संतुष्ट है कि ज़मीन लेने वाले ने जो ज़मीन को खरीदा है उस पर सारवान संरचना मतलब सब्सटेंशियल स्ट्रक्चर का निर्माण कब कर लिया है, बिहार शेड्यूल्ड एरिया रेगुलेशन उन्नीस सौ उनहत्तर के प्रभाव में आने के पहले। बिहार शेड्यूल्ड एरिया रेगुलेशन का प्रभाव में आया है आठ फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को। अगर इसके पहले जो ज़मीन लेने वाला व्यक्ति है, जो गैर आदिवासी है, उसने अगर ज़मीन पर कोई सारवान संरचना का निर्माण कर लिया है तो उचित कंपनसेशन दिलवाकर, जो आदिवासी रैयत है उसको डीसी क्या करेगा, उचित कंपनसेशन दिलवाएगा, उचित क्षतिपूर्ति दिलवा के डीसी ज़मीन लेने वाले, जिसने ज़मीन पर सारवान संरचना का निर्माण किया है, यह ज़मीन कर सकता है ज़मीन लेने वाले के नाम पर। यह हमने सीएनटी एक्ट में भी बताया है। फिर यह बोलता है कि यदि डी यदि डीसी जांच के पश्चात, मतलब डेप्यूटी कमिश्नर मतलब उपायुक्त, संतुष्ट है कि ज़मीन लेने वाले ने ज़मीन का स्वामित्व, जिसने ज़मीन को लिया है उसने ज़मीन का जो स्वामित्व है, टाइटल है, ऑनरशिप है, प्रतिकूल कब्जा मतलब एडवर्स पोजीशन से प्राप्त किया है गलत तरीके से, और ज़मीन आदिवासी रैयत को वापस हो जानी चाहिए, तो ऐसी स्थिति में डीसी आदिवासी रैयत या उसके वंश को अपने पास कुछ राशि जमा करने का आदेश दे सकता है और फिर वो ज़मीन उसको करवा देगा। अब ये जो प्रोविजंस हैं सेक्शन 20 जो है SPT एक्ट का, वो बहुत ही रेस्ट्रिक्टिव है, बहुत ही प्रतिबंधात्मक है। इसमें कोई भी ज़मीन का हस्तांतरण नहीं हो सकता है, ट्रांसफ़र नहीं हो सकता है, अंतरण नहीं हो सकता है, चाहे आदिवासी हो चाहे गैर आदिवासी हो। लेकिन जो बसौड़ी ज़मीन है, SPT एक्ट के अंतर्गत जो बसौड़ी ज़मीन है, बसौड़ी लैंड, इसको बोलते हैं घर बनाने के लिए जो ज़मीन होती है, होम स्टेट, इसको बोलते हैं होम स्टेट लैंड। तो घर बनाने के लिए जो ज़मीन होता है उसी को बोलते हैं बसौड़ी ज़मीन, मतलब रेजिडेंशियल लैंड। ये जो बसौड़ी ज़मीन है उस पर सेक्शन 20 लागू नहीं होगा। इसलिए लागू नहीं होगा कि ये ज़मीन जो है ये खेती के लिए नहीं है। और SPT एक्ट किस पर लागू होता है? खेती के ज़मीन पर, काश्तकारी ज़मीन पर। चूँकि इस ज़मीन पर खेती कल्टीवेशन नहीं होता है, ये ज़मीन गृह निर्माण के लिए होता है, घर निर्माण के लिए होता है, इसलिए चूँकि यह खेती का ज़मीन नहीं है या काश्तकारी ज़मीन नहीं है, खेती का ज़मीन नहीं या काश्तकारी ज़मीन नहीं, इसीलिए जो SPT एक्ट है का सेक्शन काश्तकारी नहीं, SPT एक्ट का सेक्शन 20 यहाँ प्रभावी नहीं होगा, ये एक्सेप्शन है। और इसलिए प्रभावी नहीं होगा क्योंकि SPT एक्ट वहीं प्रभावी होता है जहाँ ज़मीन खेती की हो, जहाँ ज़मीन काश्तकारी की हो, जिस पर खेती होती हो। क्लियर है? अब सेक्शन 20 में ही एक और प्रावधान है जिसको देख लेना चाहिए। सेक्शन 20 में एक और प्रावधान है कि डीसी की पूर्व अनुमति से कोई एबोरिजिनल ट्राइब, वहाँ का जो कोई एबोरिजिनल ट्राइब है वो डीसी के प्रायर परमिशन से, या एबोरिजिनल कास्ट, अगर एबोरिजिनल ट्राइब या एबोरिजिनल कास्ट जो है जिसका शेड्यूल बी में उल्लेख है, वो डीसी की पूर्व अनुमति से क्या कर सकता है? डीसी की पूर्व अनुमति से किसी निबंधित संस्था जो रजिस्टर्ड इंस्टीट्यूशन है, बैंक है या सहयोग समिति है, उसको अपनी ज़मीन बंधक रख सकता है, मॉर्गेज कर सकता है, बशर्ते ऐसी संस्था में राज्य या केंद्र सरकार का 51% शेयर हो। तो अगर किसी बैंक में, किसी निबंधित संस्था में राज्य या केंद्र सरकार का 51% शेयर है तो उसमें कोई एबोरिजिनल रैयत या एबोरिजिनल कास्ट डीसी की पूर्व अनुमति से ज़मीन को लीज पर दे सकता है, ऐसी संस्था को, ऐसे बैंक को बंधक रख सकता है, मॉर्गेज कर सकता है। और फिर इसमें एक और कंडीशन है कि जो वैसा व्यक्ति जो एबोरिजिनल ट्राइब या कास्ट का सदस्य नहीं है, अब वैसा व्यक्ति जो एबोरिजिनल कास्ट या ट्राइब का सदस्य नहीं है, वो डीसी की अनुमति के बगैर ही ऐसी संस्था में, ऐसी संस्था को अपनी ज़मीन का बंधक, जमीन, अपनी ज़मीन बंधक रख सकता है ऐसी संस्था के पास। तो यहाँ तक हम लोग बात किए। अब हम लोग देखते हैं एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ है इसमें वो है कि SPT एक्ट की धारा 20 जो है इसका नेचर सीएनटी एक्ट की धारा 46 से भिन्न है, क्योंकि 46 में सीएनटी के सेक्शन 46 में एसटी का ज़मीन एसटी को ट्रांसफ़र हो सकता है, एससी का ज़मीन एससी को ट्रांसफ़र हो सकता है, ओबीसी का ज़मीन ओबीसी को ट्रांसफ़र हो सकता है। लेकिन SPT के सेक्शन 20 में कोई भी ज़मीन, चाहे वो आदिवासी की हो चाहे वो गैर आदिवासी की हो, वो क्या है, नॉन ट्रांसफरेबल है, अहस्तांतरणीय है। जबकि सेक्शन 46 में सीएनटी एक्ट के सेक्शन 46 में जो नॉन ट्राइबल लैंड है, जैसे हमारी ज़मीन है, ये क्या है, ये ट्रांसफरेबल है। नॉन ट्राइबल और नॉन एससी और नॉन ओबीसी लैंड जो है, जो जनरल का लैंड है, जनरल कास्ट का, वो ट्रांसफरेबल है। लेकिन SPT एक्ट के सेक्शन 20 में कोई भी ज़मीन, चाहे वो फॉरवर्ड कास्ट की हो, चाहे ट्राइब की हो, चाहे वो एससी की हो, वो ट्रांसफरेबल नहीं है। मतलब SPT एक्ट की धारा 20 में आदिवासी और गैर आदिवासी दोनों की भूमि के अंतरण पर प्रतिबंध है। इस और मोर ओवर क्या है, आप अगर सीएनटी एक्ट का सेक्शन 49 देखिए तो उसमें इंडस्ट्री और माइनिंग के लिए, उद्योग और खनन के लिए ज़मीन का अंतरण होता है, आदिवासी ज़मीन का, इवन भूइहरी ज़मीन का अंतरण होता है। लेकिन जो SPT का सेक्शन 20 है, इसमें शिक्षा, अस्पताल जैसे सार्वजनिक उद्देश्यों के लिए भी ज़मीन का अंतरण नहीं हो सकता और इंडस्ट्री और माइनिंग के लिए भी नहीं हो सकता। लेकिन एक एक्सेप्शन जो है SPT एक्ट में वो है बसौड़ी लैंड। बसौड़ी भूमि का अंतरण हो सकता है और सेक्शन 20 का उल्लंघन नहीं माना जाएगा, क्योंकि सेक्शन 20 के अंतर्गत बसौड़ी ज़मीन नहीं आता है।
अब धारा 20 में रैयतों की ज़मीन की बिक्री या दान पर प्रतिबंध है SPT एक्ट के सेक्शन 20 में, और रैयत को एक प्रकार से भूमि का स्वामित्व तो नहीं है, एक तरह से बोलिए तो टाइटल ही नहीं है, जब वो कुछ कर ही नहीं सकता है, बल्कि लिमिटेड उसको पावर दिया गया है, लिमिटेड राइट दिया गया है कि आप भूमि का उपयोग कैसे कीजिएगा। वो भी उपयोग का भी जो अधिकार है वो बड़ा सीमित है, हम बता चुके हैं। लेकिन एबोरिजिनल रैयत को, लेकिन फिर इसमें एबोरिजिनल रैयत जो है वहाँ का, उसको घर जमाई या गर्दी जमाई के पक्ष में, घर जमाई या गर्दी जमाई के पक्ष में ज़मीन के हस्तांतरण का अधिकार है। हम पहले बता चुके हैं, संथाली रैयत जो है अपनी बहन को, ठीक है ना, अपनी बहन को, और फिर हमने बताया था बेटी को ज़मीन उपहार के रूप में दे सकता है। यदि किसी भी समय उपायुक्त की सूचना में यह आता है कि किसी एसटी की भूमि का अवैध हस्तांतरण हुआ है तो यह रैयत को ज़मीन, आदिवासी रैयत को ज़मीन वापस दिलवाएगा। तो ये आपका सेक्शन 20 है जिस पर हम लोगों ने डिटेल बात किया, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है और हम लोग जो भी बातें कर रहे हैं वो सब इंपॉर्टेंट हैं। अब है सेक्शन 21। सेक्शन 20 के बाद हम लोग देखेंगे सेक्शन 21। इसमें प्रावधान है कि गैर एबोरिजिनल रैयत, जो एबोरिजिनल नहीं है, नॉन एबोरिजिनल है, जिसका शेड्यूल बी में उल्लेख नहीं है, अपने धान की बारी, उसका जो धान का खेत होगा, की ज़मीन का अधिकतम maximum one by fourth part, अगर मान लीजिए कि उसके पास चार एकड़ ज़मीन है तो मैक्सिमम एकड़ एकड़ ज़मीन छः वर्ष के लिए भूगत बंधा के द्वारा, भूगत बंधा के द्वारा भूमि बंधक बैंक, जो लैंड मॉर्गेज बैंक है या जो अनाज गोला है, ग्रेन गोला है, या संथाल परगना के ही किसी रैयत को हस्तांतरित कर सकता है भूगत बंधा के रूप में, और उसका मैक्सिमम पीरियड है सिक्स इयर्स, और उसका मैक्सिमम जो लैंड होगा वो टोटल उसके जो धान की बारी है उसका वन बाई फोर्थ होगा, एक चौथाई से ज़्यादा नहीं। तो ये सेक्शन 21 में गैर एबोरिजिनल रैयत को अपनी धान की बारी की अधिकतम की ज़मीन का अधिकतम एक बटा छः भाग छः वर्ष के लिए भूगत बंधा के द्वारा लैंड मॉर्गेज बैंक, भूमि बंधक बैंक, अनाज गोला, ग्रेन गोला या संथाल परगना के ही किसी रैयत को हस्तांतरित करने का अधिकार है भूगत बंधा के द्वारा। और भूगत बंधा क्या होता है पहले भी हमने बताया है कि कोई व्यक्ति गांव में कोई व्यक्ति पैसे, किसी व्यक्ति को पैसे की ज़रूरत है, वो अन्य व्यक्ति के पास गया और बोला कि ये ज़मीन आप मॉर्गेज रख लीजिए, बंधक रख लीजिए और हमको इसके बदले में दस हज़ार रुपया दीजिए।
और ये आपको छः वर्ष के लिए मिलेगा, क्योंकि इसमें SPT एक्ट में छः वर्ष बोल रहा है। तो अब क्या है, छः वर्ष तक जो व्यक्ति, जिस व्यक्ति ने बंधक रखा है और दस हज़ार रुपया दिया है उस नीडी व्यक्ति को, वो क्या करेगा, वो ज़मीन पर जो भी फसल होगा उसका उपभोग करेगा। और छः वर्ष के बाद जो उस व्यक्ति ने, जो जिस व्यक्ति को, जिस व्यक्ति ने उससे दस हज़ार रुपया लिया था, न तो वो वो मूलधन वापस करेगा और न ही उसका इंटरेस्ट वापस करेगा, और छः वर्ष के बाद वो ज़मीन फिर उस व्यक्ति के पास वापस चला जाएगा। अब हम लोग इसके बाद देखते हैं सेक्शन 22। सेक्शन 22 में बोलता है रैयत को, चाहे वो एबोरिजिनल हो चाहे गैर एबोरिजिनल हो, रैयत को एसडीओ और प्रधान या मूल रैयत को सूचना देकर, एसडीओ को सूचना देगा और साथ में अगर प्रधान उस गांव में है, प्रधानी गांव है तो प्रधान को सूचना देगा और मूल रैयती गांव है तो मूल रैयत को सूचना देगा। निम्नलिखित स्थितियों में अपनी भूमि को खेती के लिए, अपनी भूमि को खेती के लिए टेम्पोरली किसी अन्य रैयत को देने का अधिकार है कि वो दूसरे रैयत को दे देगा कि इस पर खेती कीजिए अस्थायी रूप से, लेकिन इसकी सूचना रैयत किसको देगा, एसडीओ को देगा और गांव के प्रधान या मूल रैयत को। अब कौन-कौन सा कंडीशन है जिसमें कोई रैयत किसी अन्य रैयत को अस्थायी रूप से खेती करने के लिए अधिकार दे सकता है? तो पहला कंडीशन है गांव से रैयत की अस्थायी अनुपस्थिति। वो क्या है, वो टेम्पोरली एब्सेंट है, गांव में नहीं रह रहा है। दूसरा है बीमारी या शारीरिक अक्षमता, वो इनकैपेसिटी है, वो खुद खेती करने में सक्षम नहीं है, बीमार है या शारीरिक रूप से अक्षम है। उसके बाद है हल बैल की क्षति, मतलब उसको, उसके पास हल बैल नहीं है। और चौथा कंडीशन है यदि रैयत नाबालिग या विधवा हो, यदि रैयत नाबालिग मतलब माइनर हो या फिर विडो हो, इस कंडीशंस में वो क्या करेगा, वो किसी अन्य रैयत को खेती के लिए अस्थायी रूप से ज़मीन दे सकता है। ये सेक्शन 22 में हम लोग बात कर रहे हैं। यदि हस्तांतरण की अवधि का उल्लेख नहीं है, यदि उसमें यह उल्लेख नहीं है कि कितने पीरियड के लिए वो ट्रांसफ़र कर रहा है, और रैयत स्वयं फिर से खेत नहीं जोतता है, जो रैयत अस्थायी रूप से दूसरे को दिया था अगर वो फिर से वो खेत पर खेती नहीं कर रहा है, तो 10 वर्ष के बाद ऐसा माना जाएगा कि रैयत ने खेत छोड़ दिया है, रैयत जो है वो खेत को त्याग दिया है। अब है सेक्शन 23। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे सेक्शन 23। सेक्शन 23 में क्या बोलता है, यदि रैयत ज़मीन की अदला बदली के लिए इच्छुक है, अगर दो रैयत हैं आपस में, वो चाहते हैं कि ये ज़मीन दूसरा रैयत रख ले और दूसरा रैयत का ज़मीन वो रख लें, आपस में एक्सचेंज कर लें, तो वे लिखित रूप में डीसी को आवेदन दे सकते हैं, जो अपने विवेक मतलब डिस्क्रिप्शन से ऐसी अदला बदली को स्वीकृति दे सकता है, मतलब दे भी सकता है नहीं भी दे सकता है। जब तक डीसी संतुष्ट नहीं होगा वह भूमि को बदलने की स्वीकृति नहीं देगा, भूमि को एक्सचेंज करने की स्वीकृति रैयत को आपस में नहीं देगा। डीसी की लिखित स्वीकृति के बगैर ज़मीन की कोई भी अदला बदली धारा 20 का उल्लंघन माना जाएगा। अगर डीसी ने रिटन परमिशन नहीं दिया और कोई रैयत आपस में ज़मीन का अदला बदली करते हैं तो that will be considered as the violation of section 20 of SPT act. यदि डीसी निम्नलिखित बातों से संतुष्ट है तभी वह ज़मीन के अदला बदली को अपनी स्वीकृति प्रदान करेगा। किस कंडीशंस में ज़मीन के अदला बदली को स्वीकृति प्रदान करेगा, किन बातों से सेटिस्फाइड होने पर? तो पहला कंडीशन है बदली करने वाले दोनों पक्ष जमाबंदी रैयत हो, दोनों पक्ष जो है जमाबंदी रैयत हो। दूसरा है बदली की जाने वाली प्रस्तावित ज़मीन जो प्रपोज ज़मीन है एक ही गांव या आसपास के किसी गांव में स्थित हो, एक ही गांव में हो या कॉन्टिग्यूअस विलेज में हो। तीसरा कंडीशन है यह कारोबार गुप्त बिक्री नहीं है, इसको गुप्त बिक्री नहीं माना जाएगा, इस ट्रांजैक्शन को कंसीडेड सेल नहीं माना जाएगा, बल्कि पक्षों की पारस्परिक सुविधा के लिए की जाने वाली बोनाफाइड एक्सचेंज है, मतलब सचमुच का विनिमय है, ये कोई गुप्त बिक्री नहीं माना जाएगा। और चौथा कंडीशन जो है वो है जो अदला बदली की जा रही है ज़मीन दोनों समान मूल्य की हो, मतलब एक रैयत जो दूसरे को दे रहा है और दूसरे रैयत से जो प्राप्त कर रहा है दोनों इक्वल वैल्यू का होना चाहिए। अगर इन चार बातों से अगर डीसी संतुष्ट है तो वह अदला बदली की स्वीकृति देगा अपने विवेक से। उपरोक्त दशाओं को छोड़कर, अगर ये जो चारों कंडीशन है इसको छोड़कर यदि ज़मीन की कोई भी अदला बदली होती है और डीसी के लिखित स्वीकृति के बगैर होती है तो फिर ऐसा हस्तांतरण सेक्शन 20 का वायलेशन या उल्लंघन माना जाएगा, मतलब अवैध हो जाएगा। तो this is section 23 of SPT act 1949। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट, हम लोग देखेंगे चैप्टर 4। चैप्टर 4 हम लोग देखेंगे। चैप्टर 4 ये आपको है सेक्शन 27 से 42 तक, 27 से 42 तक। इसका जो शीर्षक है चैप्टर 4 का, वो शीर्षक है, चैप्टर 4 का जो टाइटल है, शीर्षक है, वो है waste land सॉरी सेटलमेंट ऑफ, इसका शीर्षक है settlement of, settlement of wasteland and vacant land, vacant land मतलब खाली ज़मीन, परती ज़मीन, उसका सेटलमेंट कैसे होगा। अब हम लोग जो देख रहे हैं चैप्टर 4, इसमें सबसे पहले हम लोग देखेंगे सेक्शन 28। सेक्शन 28, सेक्शन 28 में क्या कहा गया है? बंजर भूमि या खाली जोत, मतलब जो वेस्टलैंड है या जो वैकेंट लैंड है के बंदोबस्ती में अगर उसको बंदोबस्ती किया जा रहा है, उसको सेटल किया जाता है, तो निम्नलिखित सिद्धांतों का पालन होगा। वो कौन-कौन से प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हुए जो वेस्टलैंड है या जो आपका वैकेंट लैंड है उसको किसी गांव के व्यक्ति के नाम से उसको बंदोबस्ती करना है, सेटल करना है, उसके लिए कौन-कौन सा प्रिंसिपल्स जरूरी है। पहला जो सिद्धांत है, प्रत्येक रैयत की आवश्यकताओं, हर रैयत का जो नीड्स है उसको देखना है और उसकी आबाद लायक बनाने और आबाद करने की क्षमता, वो ज़मीन को आबाद बनाने के लायक है, रिक्लेमेशन के लायक है, ज़मीन को खेती के लायक बनाने के लिए सक्षम है या नहीं है, और उसके आबाद करने की क्षमता कैसी है, मतलब ज़मीन को खेती के लायक बनाने की क्षमता कैसी है। भूमि का ये ध्यान में रखते हुए भूमि का उचित और समवितरण, भूमि का उचित और समवितरण मतलब फेयर एंड इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन होगा। मतलब जो रैयत है उसके नीड्स को देखना है कि किसको ज़मीन की ज़रूरत है और ज़मीन को खेती के लायक बनाने की उसकी क्षमता क्या है, इसको ध्यान में रख करके भूमि का उचित और फेयर और इक्विटेबल मतलब समवितरण, जिसमें न्याय हो सके, किसी के साथ इनजस्टिस नहीं हो, ये पहला सिद्धांत है। दूसरा सिद्धांत है ग्राम समुदाय, विलेज कम्युनिटी के लिए, समाज के लिए, राज्य के लिए। अगर किसी व्यक्ति का, किसी रैयत का कोई विशेष दावा है कि उसने कोई विशेष सेवा किया है समाज के लिए, गांव के लिए या राज्य के लिए कोई सेवा किया है, उसका कोई विशेष दावा करता है तो उसको देखना है। तीसरा कंडीशन है, प्रिंसिपल है, सिद्धांत है, रैयत की जमाबंदी भूमि से बंजर भूमि का सानिध्य या साम्य। मतलब रैयत की जो जमाबंदी भूमि है पहले से, उससे बंजर भूमि कितनी दूरी पर है, कितनी निकट है या कितनी दूर है, इसको देखना है। और चौथा है कि जो गांव में भूमिहीन श्रमिक हैं, जो लैंडलेस लेबरर्स हैं, और जो गांव के वास्तविक अस्थायी निवासी हैं, लैंडलेस लेबर हैं, भूमिहीन श्रमिक हैं और गांव के वास्तविक मतलब बोनेफाइड परमानेंट रेजिडेंट हैं, वास्तविक अस्थायी निवासी हैं जिन तथा जिनके संबंध में दर्ज है कि गांव में उनका निवास गृह है, ड्वेलिंग हाउस में उनका गांव में ही है, उनको भी ध्यान में रखना है कि उनको भी जमाबंदी किया जाए, ज़मीन का बंदोबस्ती किया जाए। तो ये चार प्रिंसिपल्स को ध्यान में रख के ही जो ज़मीन है उसकी जमाबंदी होगी, चाहे वो जमाबंदी गांव का प्रधान करे या मूल रैयत करे या फिर सरकार करे, सीओ करे। अब हम लोग देखेंगे सेक्शन 29। इसमें उल्लेख है कि डीसी की लिखित स्वीकृति के बिना, बगैर डीसी के रिटर्न परमिशन के कोई मूल रैयत, कोई भी जो मूल रैयत है या ग्राम प्रधान है, अपने साथ या किसी सह मूल रैयत के साथ कोई बंजर भूमि या खाली जोत बंदोबस्त नहीं करेगा। डीसी की लिखित स्वीकृति के बगैर कोई भी जो मूल रैयत है या ग्राम प्रधान है वो अपने साथ, मतलब अपने आप को या फिर किसी सह मूल रैयत के नाम से कोई भी बंजर भूमि या खाली जोत बंदोबस्त नहीं करेगा। मतलब अपने नाम से बंदोबस्ती उसका नहीं करेगा और फिर जो सह मूल रैयत है, मतलब अपने जो भाई हैं उसके, उसके नाम से बंदोबस्त नहीं करेगा। ये पहले भी हमने बताया है। अब है सेक्शन 31। सेक्शन 31 में क्या बात कही गई है, तो इसमें उल्लेख है कि यदि, यदि दो या दो से अधिक ग्राम प्रधान हो किसी गांव में, दो या दो से अधिक सह मूल रैयत हो या भूस्वामी हो, तो ऐसे गांव में जिसे वह संयुक्त रूप से होल्ड कर रहे हैं, धारण कर रहे हैं, मतलब किसी गांव में एक से अधिक मूल रैयत हो सकता है, एक से अधिक ग्राम प्रधान हो सकता है, एक से अधिक भूस्वामी हो सकता है, तो ऐसे गांव में ये लोग क्या कर रहे हैं, गांव के ज़मीन को ज्वाइंटली होल्ड कर रहे हैं, संयुक्त रूप से रखते हैं। और बंजर, और इसमें बोला गया है कि बंजर भूमि की बंदोबस्ती, जो वेस्ट लैंड है उसका कोई भी सेटलमेंट, इस प्रकार के सभी ग्राम प्रधानों, मतलब जितने जो भी ग्राम प्रधान हैं, जो भी मूल रैयत हैं या जो भू, जो भी लैंडलॉर्ड्स हैं, भूस्वामी हैं, संयुक्त रूप से अगर नहीं की गई है, अगर ये लोग ज्वाइंटली उसको नहीं किए हैं, तो आपत्ति होने पर, ऑब्जेक्शन होने पर डीसी के विवेक से, डीसी अपने विवेक से क्या करेगा, बंदोबस्ती को, ऐसे सेटलमेंट को या तो रद्द कर देगा या मॉडिफाई कर सकता है, इस आधार पर कि जितने मूल रैयत हैं उनका संयुक्त उस पर सहमति नहीं है, जितने गांव के प्रधान हैं उनका सहमति नहीं है, जो सहमूल रैयत हैं उनकी सहमति नहीं है, भूस्वामियों की सहमति नहीं है, संयुक्त रूप से ये सेटलमेंट नहीं किया गया है बंजर भूमि का, इसलिए डीसी के विवेक से बंदोबस्ती रद्द होगा या फिर उपांतरित मतलब मॉडिफाई होगा। This is section 31। उसके बाद है सेक्शन 32।
सेक्शन 32 बोलता है कि यदि कोई व्यक्ति बंजर भूमि या खाली जोत को बंदोबस्त करने या बंदोबस्त को अस्वीकार करने की क्रिया से पीड़ित हो रहा है, मतलब यदि कोई व्यक्ति जो दावा कर रहा है कि हम डिजर्विंग थे, हमारे नाम से इसकी बंदोबस्ती होनी चाहिए थी बंजर भूमि या खाली जोत की, उसको नहीं हुआ, या उसने अगर आवेदन दिया तो उसके बंदोबस्ती को अस्वीकार कर दिया गया है और वो एग्रीव्ड है, पीड़ित है, तो वह जिस तिथि को बंदोबस्ती के अनुसार भूमि का उधार प्रारंभ किया गया हो, जिसके नाम से उसको सेटल किया गया, उस व्यक्ति ने जिस तारीख से, जिस डेट से उस भूमि पर खेती शुरू किया, मतलब उसका रिक्लेमेशन का काम स्टार्ट किया है, या बंदोबस्ती अस्वीकृत की गई है जिस तारीख को, उसके एक वर्ष की अवधि के भीतर डीसी के यहाँ आवेदन दे सकता है पीड़ित व्यक्ति कि हम डिजर्विंग थे, हमारे नाम से ये नहीं हुआ, हमारे एप्लीकेशन को रिजेक्ट किया गया और किसी अन्य व्यक्ति को सेटल कर दिया गया है, और उस व्यक्ति किसी अमुक डेट से, किसी खास डेट से उस पर कृषि कार्य प्रारंभ किया है, उसका रिक्लेमेशन स्टार्ट किया है। उस तिथि के एक वर्ष के अंदर जिस दिन से जिस व्यक्ति के नाम बंदोबस्ती की गई उसने ज़मीन का उद्धार किया, उद्धार प्रारंभ किया है, मतलब उसका रिक्लेमेशन, खेती के लायक बनाना शुरू किया, उसके एक वर्ष की अवधि के अंदर, ये पीरियड है एक वर्ष, डीसी को आवेदन देगा। डीसी आवेदन के पश्चात क्या करेंगे, जो डिफरेंट पार्टीज हैं उसको एक नोटिस जारी करेंगे और हियरिंग का डेट डिसाइड कर देंगे कि किस तारीख को सुनवाई होगी। विभिन्न पक्षों को सुनने के बाद और जांच के पश्चात डीसी बंदोबस्ती को रद्द या रूपांतरित कर सकते हैं। अगर उनको लगेगा कि गलत तरीके से जमाबंदी हुआ है तो फिर उसको कैंसिल कर देंगे या फिर उसको मॉडिफाई करेंगे, और खाली जोत को बंदोबस्त करने का आदेश भी जारी कर सकते हैं कि जो डिजर्विंग व्यक्ति है, जो उसके योग्य व्यक्ति है, उसी को इस ज़मीन का बंदोबस्ती कर दिया जाए, आदेश जारी करेंगे। अब इसी सेक्शन में 32 में धारा 28 में जो सिद्धांत था, आपको हम बताए हैं कि धारा 28 में बंजर भूमि या खाली ज़मीन के बंदोबस्ती में कौन-कौन से सिद्धांतों का पालन होगा, कौन-कौन से प्रिंसिपल्स फॉलो किए जाएंगे, अभी तुरंत बताए हैं। तो धारा 28 के सिद्धांतों और रिकॉर्ड ऑफ राइट्स के आधार पर जो प्रिंसिपल्स हैं सेक्शन 20 में और रिकॉर्ड ऑफ राइट्स जो बात कहता है उसके आधार पर डीसी स्वयं किसी जमाबंदी रैयत को ऐसी भूमि बंदोबस्त कर सकता है, ऐसी भूमि को सेटल कर देगा रिकॉर्ड ऑफ राइट्स को ध्यान में रख करके, और जो सेक्शन 28 में जो प्रिंसिपल्स हैं जमाबंदी करने का, सेटल करने का, उसको ध्यान में रखकर। अब हम लोग इसके बाद देखेंगे सेक्शन 33। सेक्शन 33 में क्या प्रावधान है सो देख लीजिए।
यहाँ जितना भी सेक्शंस की बात हम कर रहे हैं वो सब आपके लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण है। सेक्शन 33 में उल्लेख है कि यदि बंदोबस्त की गई बंजर भूमि जिसके व्यक्ति के नाम से जिस बंजर भूमि को वेस्टलैंड को सेटल किया गया, पाँच वर्षों के अंदर अगर उस पर खेती नहीं शुरू कर रहा है, आबाद नहीं करता है उसको, तो डीसी को इसे रद्द करने, इसको रद्द कर देगा, डीसी कैंसिल कर देगा, क्योंकि पाँच वर्षों के अंदर उस पर वो उसको आबाद नहीं किया। आबाद करने का मतलब है खेती के लायक नहीं बनाया। और किसी जमाबंदी रैयत, ग्राम प्रधान या मूल रैयत के आवेदन पर, अगर जमाबंदी रैयत भी एप्लीकेशन दे रहा है, ग्राम प्रधान या मूल रैयत कोई एप्लीकेशन दे रहा है, तो इसे बंदोबस्त करने का भी अधिकार है, तो इन लोगों के नाम से बंदोबस्त कर देगा। अब सेक्शन हम लोग देखेंगे 36, इसमें क्या प्रावधान है सेक्शन 36 में? तो गांव की सीमा पर स्थित जो नदी है या नदिकाएं हैं, नाला है, जो रेवुलेट्स हैं, जो नाला हैं गांव की सीमा पर स्थित हैं, या श्मशान या कब्रिस्तान है, मतलब बरियल ग्राउंड है, या कोई कैंपिंग ग्राउंड है, शिविर स्थल है, या कोई सीमा चिन्ह स्थल है जहाँ पर सीमा का चिन्ह दिया गया है, मार्क किया गया है, या कोई सार्वजनिक पथ है मतलब पब्लिक रोड है, या गांव का मार्ग है, या वहाँ पर जाहिर थान है, या फिर अन्य पूजा स्थल है वहाँ पर, इसको कोई भी गांव की सीमा पर जो ये सारी चीज़ें हैं, इसको कोई भी रैयत जो है वो कर्षित या उधार या अन्य प्रयोजन के लिए सम परिवर्तित नहीं करेगा। मतलब कर्षित करना मतलब उसको खेती उस पर नहीं कर सकता है, या उसका रिक्लेमेशन नहीं कर सकता है, या अन्य प्रयोजन अदर पर्पस के लिए उसको कन्वर्ट नहीं करेगा, सम परिवर्तित नहीं करेगा। मतलब जिस उद्देश्य के लिए है उसी उद्देश्य के लिए वो ज़मीन गांव की सीमा पर स्थित रहेगी, चाहे वो गांव की सीमा पर स्थित नदी हो, नदिका हो, नाला हो, श्मशान या कब्रिस्तान हो, शिविर स्थल हो, सीमा चिन्ह स्थल हो, ये सबको कोई भी रैयत खेती के लायक नहीं बना सकता है और नहीं किसी अन्य उद्देश्य के लिए, प्रयोजन के लिए इसको कन्वर्ट करेगा। ये सेक्शन 36 है। उसके बाद है आपको सेक्शन 37। सेक्शन 37 में उल्लेख है कि गांव के सभी रैयतों को यह अधिकार होगा कि वे अपने मवेशियों को गांव के भीतर, जो उनके जानवर हैं, कैटल हैं, उनको गांव के भीतर जो रिकॉर्डेड ग्रेजिंग लैंड है, जो रिकॉर्डेड मतलब अभी लिख, अभी लेखांकित है, मतलब रिकॉर्ड ऑफ राइट्स में उसको लिखा गया है कि ये चारागाह की जमीन हो, ज़मीन होगी, वहाँ पर अपने जानवर को चराएंगे, मवेशी को चराएंगे। धारा 37 में गोचर की व्याख्या की गई है, ग्रेजिंग लैंड, ठीक है ना, जहाँ पर जानवर को चराया जाएगा, जहाँ पर जानवर आराम करेंगे।
अब है सेक्शन 38 में उल्लेख है कि वैसी जमी, ज़मीन, भूमि जो ग्रेजिंग लैंड या गोचर के रूप में दर्ज है, मतलब 38 में जो गांव का कुछ ज़मीन है वो गोचर के रूप में दर्ज रहता है या फिर मवेशियों के चारागाह के रूप में, ग्रेजिंग लैंड के रूप में। तो 38 बोलता है सेक्शन 38 की जो गोचर भूमि है या जो जानवरों के चारागाह की भूमि है उसकी न तो बंदोबस्ती होगी और न ही आबाद किया जाएगा, और न ही जानवरों को चराने से किसी चराने से भिन्न, मतलब जानवर को चराने से कोई अलग प्रयोजन के लिए उसका उपयोग होगा, मतलब वो ज़मीन बराबर जानवरों का चारागाह रहेगी, उसका न तो बंदोबस्ती होगा और न ही आबाद होगा, उस पर खेती होगी, और न ही जानवरों के चरने से अलग किसी अन्य प्रयोजन के लिए इसका उपयोग होगा। तो सेक्शन 38 में गोचर भूमि का उल्लेख है, जहां गाय चरेगी, जानवर चरेंगे, मवेशी चरेंगे। लेकिन डीसी को अधिकार है कि वह जो रिकॉर्डेड चारागाह है, रिकॉर्ड ऑफ राइट्स में खतियान में जो चारागाह के रूप में दर्ज है ज़मीन गांव का, तो जो रिकॉर्डेड चारागाह है गांव के कुल क्षेत्रफल के 5% से अगर कम है, रिकॉर्ड ऑफ राइट्स में उसको जो ज़मीन है चारागाह के रूप में गांव के कुल क्षेत्रफल से अगर 5% कम है, तो ऐसी स्थिति में डीसी को अधिकार है कि वह गांव की बंजर भूमि का समुचित क्षेत्र, उसका जो अप्रोप्रिएट एरिया है चराई के लिए, उसको अलग कर दे, पृथक कर दे और बोले कि इस पर भी चराइए अगर 5% से कम है तो। ये सब प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इन सब पर ध्यान देना होगा। अब हम बात करेंगे सेक्शन 39। सेक्शन 39 में क्या लिखा हुआ है सो देखिए, भूस्वामी की अनुमति से रैयत, मतलब लैंडलॉर्ड के परमिशन से रैयत अपने जोत, जो उसका अपना जोत मतलब होल्डिंग है जिस पर वो खेती करता है, उससे अलग किसी भूमि में पीने तथा अन्य प्रयोजन के लिए, पीने का पानी तथा अन्य प्रयोजन के लिए तालाब या अन्य जलाशय उसमें वो क्या कर सकता है, उत्खनित कर सकता है, मतलब उसको एक्सकेवेट कर सकता है, खोद सकता है अपनी ज़मीन को छोड़कर। ठीक है, अपनी ज़मीन को छोड़कर किसी भिन्न भूमि में, मतलब जो गैर मजरूआ लैंड के रूप में दर्ज है। साथ ही मछली तथा अन्य उत्पादन का उपभोग कर सकता है, उस पर मछली डाल करके या अन्य उत्पादन का उपभोग करेगा, यूज करेगा। और बगैर किसी पर्याप्त कारण के भूस्वामी ऐसी अनुमति से इनकार नहीं कर सकता है। मतलब भूस्वामी इसको जनरली अप्रूवल दे देता है कि जाओ उस ज़मीन पर ऐसा कर लो। और यदि इनकार कर देता है, मान लीजिए कि भूस्वामी इनकार कर रहा है, तो रैयत के आवेदन पर डीसी ऐसी स्वीकृति प्रदान कर सकता है। तब रैयत कहाँ आवेदन देगा? डीसी को, और डीसी ऐसी स्वीकृति प्रदान करेगा, अप्रूवल देगा।
नेक्स्ट सेक्शन इसी चैप्टर में है 41। इसमें उल्लेख है कि किसी पहाड़िया गांव में, जो पहाड़िया का गांव है, खाली जोत जो वैकेंट लैंड है या जो वेस्ट लैंड है, उसका बंदोबस्त सिर्फ और सिर्फ पहाड़िया को होगा। गैर पहाड़िया को वो ज़मीन, पहाड़िया गांव में किसी गैर पहाड़िया को ज़मीन का बंदोबस्ती नहीं किया जाएगा। और दामिने को, दामिने को जहाँ पर पहाड़िया जनजाति का निवास स्थल है उसको बोलते हैं दामिने को, के भीतर किसी पहाड़िया गांव में कोई बंजर भूमि या रिक्त जोत किसी वैसे व्यक्ति के साथ बंदोबस्त नहीं किया जाएगा जो पहाड़िया न हो। मतलब जब भी बंदोबस्ती होगा पहाड़िया गांव में या दामिने कोह में, तो पहाड़िया जनजाति को ही बंदोबस्ती होगा। नेक्स्ट है सेक्शन 42। ये आपका चैप्टर 4 के अंतर्गत ही हम लोग बात कर रहे हैं। इसमें उल्लेख है कि डीसी किसी भी समय अपनी इच्छा या आवेदन पर, अपनी इच्छा मतलब बाय his own motion, अपनी इच्छा से या किसी ने आवेदन दिया, उस व्यक्ति को बेदखली का आदेश दे सकता है जिसने इस अधिनियम के प्रावधानों का उल्लंघन करके, SPT एक्ट के जो प्रोविजंस है उसका उल्लंघन करके कृषि भूमि को, एग्रीकल्चर लैंड को एनक्रोच किया है, अधिक्रमित किया है, अतिक्रमित किया है, उसका रिक्लेमेशन उद्धार किया है, अर्जित किया है, मतलब एक्वायर किया है। अगर SPT एक्ट के प्रावधानों का उल्लंघन करके कृषि भूमि को किसी व्यक्ति ने गलत तरीके से उस पर, उस पर उसको एनक्रोच किया है, उस पर खेती किया है, तो डीसी जो है वो अपने ओन मोशन से, अपनी इच्छा से या आवेदन मिलने पर उस व्यक्ति को बेदखल करने का आदेश देगा कि आप उस ज़मीन से हटिए, उसको एजेक्ट करवाएगा वहाँ से। तो ये आपको सेक्शन 42 तक हमने बात कर लिया। अब हम लोग देखते हैं चैप्टर 5, SPT एक्ट का चैप्टर 5। चैप्टर 5, इसका शीर्षक है रेंट, लगान, और इसमें क्या है, 43 से 52 शामिल है, सेक्शन 42, 43 टू 52। इस चैप्टर में जो भी सेक्शंस हैं 43 से 52, इसमें लगान से संबंधित प्रावधान है। जैसे लगान के भुगतान का समय क्या होगा, कितने समय में लगान का भुगतान कर देना है, लगान में कैसे वृद्धि होगी या इसमें कैसे कमी आएगी। इसके बाद हम लोग देखते हैं chapter 6। Next chapter is chapter 6। Chapter 6 इसका जो शीर्षक है वो है acquisition of land, acquisition of land by landlord, landlord for certain purposes. कुछ खास उद्देश्यों के लिए लैंडलॉर्ड के द्वारा जमीन का अधिग्रहण, सर्टेन पर्पसेज। और ये चैप्टर सिक्स में सिर्फ एक ही सेक्शन है, section 53, only one section, section 53। इसमें क्या प्रावधान है? तो कुछ खास उद्देश्यों के लिए भूमि अर्जन का प्रावधान है। लैंड को भूस्वामी एक्वायर कर सकता है, उसका अधिक अर्जन कर सकता है। किसी गांव का भूस्वामी भवन निर्माण, कोई बिल्डिंग बनाना है, किसी धार्मिक, शैक्षणिक या दान के प्रयोजन से, कोई मतलब कोई रिलीजियस पर्पस है, एजुकेशनल पर्पस है या चैरिटेबल पर्पस है, उसके लिए भूमि भवन का निर्माण हो रहा है। खान खोदने के लिए, माइनिंग पर्पस के लिए, सिंचाई इरिगेशन के लिए अथवा कृषि या उद्योग, एग्रीकल्चर या इंडस्ट्री अथवा सरकार की कोई राष्ट्रीय नीति को प्रभावी बनाने हेतु, सरकार का कोई अगर नेशनल पॉलिसी है उसको इफेक्टिव बनाने के लिए, गांव के किसी रैयत की जोत को अर्जन करने के लिए, गांव के किसी रैयत से उसका जो होल्डिंग है उसको, उसकी ज़मीन को एक्वायर करने के लिए डीसी के पास अनुमति के लिए आवेदन दे सकता है। और ये कौन देगा आवेदन? लैंडलॉर्ड, गांव का भूस्वामी। तो ये सेक्शन चैप्टर सिक्स में जो सेक्शन थर्टी फिफ्टी थ्री है उसमें गांव का भूस्वामी ज़मीन का अर्जन कुछ खास उद्देश्यों के लिए कर सकता है, जिसमें धार्मिक, शैक्षणिक दान, खान खोदना, उसके बाद सिंचाई के लिए, कृषि या उद्योग के लिए अथवा सरकार की कोई राष्ट्रीय नीति को प्रभावी बनाने के लिए गांव के किसी रैयत की ज़मीन को, जोत को अर्जन करने के लिए, उसको एक्वायर करने के लिए डीसी के पास आवेदन देगा। अब हम लोग देखते हैं चैप्टर, इसके बाद है चैप्टर सेवन। चैप्टर सेवन, इसका शीर्षक, शीर्षक है न्यायिक प्रक्रिया, जुडिशियल, जुडिशियल प्रोसीजर, न्यायिक प्रक्रिया। और चैप्टर सेवन में आपको 54 से, सेक्शन 54 से 63 शामिल है। सेक्शन 54 से सेक्शन 63 शामिल है। और ये जो सेक्शंस हैं इसमें न्यायिक प्रक्रिया से संबंधित प्रावधान है कि ज़मीन पर अगर कोई विवाद होता है, SPT एक्ट के अंतर्गत ज़मीन को लेकर कोई विवाद है, ठीक है, तो उसके लिए न्यायिक प्रक्रिया क्या होगी, उसके लिए जुडिशियल प्रोसीजर क्या होगा। एसडीओ के डिसीजन के अगेंस्ट में डीसी के यहाँ आवेदन जाएगा, डीसी के डिसीजन के अगेंस्ट में कमिश्नर के यहाँ अपील होगा, ये सारा प्रावधान है। अब हम लोग देखते हैं चैप्टर एट। चैप्टर एट, इसका शीर्षक है लिमिटेशन। लिमिटेशन मतलब इस एक्ट का सीमा क्या होगा, लिमिटेशन क्या है, हिंदी में इसको बोलते हैं परिसीमा। और चैप्टर एट में आपको सेक्शन 64 से 66 शामिल हैं। और ये जो धाराएं हैं ये लिमिटेशंस मतलब परिसीमा से संबंधित हैं, रिलेटेड टू लिमिटेशंस। और जो लास्ट चैप्टर है that is chapter nine, SPT का अंतिम चैप्टर। अंतिम चैप्टर है चैप्टर नाइन और इसका शीर्षक है मिसलेनियस प्रोविजंस। मिसलेनियस लेनियस प्रोविजंस। और यहाँ पर सेक्शन इसमें है चैप्टर नाइन में 67 से 72। अब सेक्शन 67 क्या में क्या प्रावधान है मिसलेनियस प्रोविजन में? तो 67 में उल्लेख है कि यदि कोई रैयत या अवैध दखलकार गलत तरीके से जिसने किसी ज़मीन के ज़मीन का किसी दूसरे के ज़मीन का दखल कर लिया है, तो यदि कोई रैयत या अवैध दखलकार दूसरे के अधिकारों का अथवा भूमि का बलात् अतिक्रमण करता है, मतलब फॉर्सिबली उसको इंक्रोच कर रहा है, दूसरे के ज़मीन को एक्वायर कर ले रहा है, तो उसे छः माह का छः माह का कारावास और जुर्माना से दंडित किया जा सकता है। उसको सिर्फ सिक्स मंथ्स का जेल होगा और जुर्माना होगा, फाइन होगा। This is section 67। मतलब अगर बलपूर्वक किसी के ज़मीन का आप अतिक्रमण कर लिए हैं SPT एक्ट के अंतर्गत, तो आपको छः माह का कारावास और जुर्माना भी हो सकता है। इसके बाद है 67 के बाद है आपका सेक्शन 71।
सेक्शन 71 इसमें बोला गया है कि राज्य सरकार को अधिसूचना के आधार पर, राज्य सरकार जो है नोटिफिकेशन के द्वारा अधिसूचना जारी करके SPT एक्ट के उद्देश्यों को जारी करने रखने के लिए, SPT का जो ऑब्जेक्टिव था उसको कंटिन्यू करने के लिए समय समय पर क्या बना सकता है, रूल्स बना सकता है, नियम बनाने का अधिकार है राज्य सरकार को अधिसूचना के आधार पर एसपी एक्ट, SPT एक्ट के उद्देश्यों को जारी रखने के लिए नियम बनाने का अधिकार है। तो ये जो इम्पोर्टेंट प्रोविजंस हैं SPT एक्ट के, इस पर हमने बात कर ली है। अब अगर हम लोग SPT एक्ट का मूल्यांकन करते हैं, इवेल्युएशन करते हैं, इसका मूल्यांकन हम लोग कैसे करेंगे? SPT एक्ट उन्नीस सौ उनचास संविधान की नौवीं अनुसूची में शामिल की गई। इसको नाइन शेड्यूल में शामिल किया गया था ताकि न्यायालय इसमें हस्तक्षेप न कर सके। इसको जुडिशियल रिव्यू से प्रोटेक्शन देने के लिए, न्यायिक समीक्षा से संरक्षण प्रदान करने के लिए। 2016 में SPT एक्ट की धारा 13 में संशोधन का प्रस्ताव था, जो अब वापस ले लिया गया है। मतलब 13 में क्या है, ज़मीन का उपयोग के लिए, कॉमर्शियल यूज के लिए भी ज़मीन का उपयोग कर सकता है, ये संशोधन किया गया था। बाद में इस पर बहुत विवाद हुआ तो वापस ले लिया गया। संशोधन में रैयत को भूमि का नेचर बदलने का अधिकार दिया गया था और बोला गया कि अगर रैयत भूमि की का नेचर बदलता है तो उसको स्वामित्व से वंचित नहीं किया जाएगा। यही इस संशोधन में प्रस्ताव था। और एक बात और बता दें, संथाल परगना क्षेत्र में बसौड़ी भूमि को छोड़कर अन्य किसी भी रैयती भूमि की बिक्री नहीं की जा सकती है। तो हम लोगों ने SPT एक्ट के डिफरेंट प्रोविजंस के बारे में बात कर ली, इसका मूल्यांकन भी किया, इसका हमने बैकग्राउंड भी बताया, ऐतिहासिक बैकग्राउंड। और मुझे लगता है कि अगर इस लेक्चर को ठीक से समझा जाए, सुना जाए और नोट कर लिया जाए तो अधिकांश प्रश्न जो आपके आएंगे SPT एक्ट से वो इस लेक्चर से ही रिलेटेड होंगे, ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ। तो आप सबों को 19 सितंबर को जो परीक्षा आयोजित होने वाली है उसके लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। अगर ये लेक्चर्स जो डिफरेंट वीडियोज में हमने उपलब्ध कराया है आपको, अगर आपको यूजफुल लगता है, उपयोगी लगता है, तो निश्चित तौर पर जो वीडियोज़ हैं उनको आप लाइक करें और सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।